करपूर गोरं करुणा वतारं संसार सारं भुजगेंद्रहारं सदावसंतं हृदयारविंदे भवंभवानी सहितं नमामी वह जैंके लाल मैंने बेटे का नाम राजा क्या रखा वो तो सच्मुश राजाओं की तरह जीने लग गया एक नमबर का निकमा और नाकारा हो गया उसकी हराम खुरी के आलत छोड़वा दे और महनत करना सिखा दे मैं तेरे चर्णों में एक सो एक रुपय का परसाद चड़ाओंगा है मागन चोर मेरा बेटा एक नमबर का काम चोर तेन भर आवारा सांड की तरह गाउं में फिरता रहता है लड़कियों की मट्कियां पोड़ता रहता है उसको अपनी तरह नटखट नहीं राम जी की तरह आदर्श वादी बना दे मैं एक सो एक रुपया और चड़ा हूँ उसको पास करा दो फिर मैं तुम्हें कभी तंग नहीं करूंगा और एक सो एक रुपया और चड़ाओंगा जै कृष्ण मुरारी जैराम जी के शिवना जी कहां भागे जा रहे हैं कुछ भगवान पे पैसे वैसे तो चड़ा के जाएए अभी मेरा काम थोड़ी हूँ जो पैसे चड़ा के जाओं हो जाएगा तो ऐसे क्या देख रहे हैं अज़ा ठीक है सो रुपय आडवान देके जाता हूं बागी काम ह पर दूँगा अच्छी बात लाईए मेरे बढ़वा एक पैसा नहीं मेरे पास अरे क्या शिवनाज जी भगवान के सामने खड़े खड़े बहाने बना रहे हैं नहीं पंडिची आपके सरकी कसम कल मैंने मंडी में गेम बेचा हजार रुपय मुझे मिला पैसा नहीं मेरे प राजा राजा के के चिला रहे हो जब मैंने अपने बेटे का नाम राजा जी रखा है सारा गाउं उसे राजा जी बुलाता है तो उसे राजा कहने वाले आपकोन होते हैं मैं उसे राजा जी काऊंँ एक बार वो जी मुझे मिल जायी तो मुझे जी ना मुझे कर दूँ उल्टा नंगा लटका कर पुराने गदेले की रूई के तरह नहीं दुनत डैला तो मेरे नाम शिव नाथ नहीं क्यों जी क्या किया है मेरे लाल ने वह घाला कर दिया है अधर किया बात कर रहे हैं मेरा बेटा चॉर यह क्या फिर्स चोर स्क्रेटर में पर बांब करने मेरे निकमदा प्रसों से तुल्ले की तरत यार हो की घूम रहा हूं सर पे दूले की पगड़ी तन पे दूले का जोड़ा जेब ये देखो जब चमाता सेरा, अरे बरसों से पंडित को भी तियार करके बैठा हूँ, अरे चार-पाच बार तो अकेले फिरे लगा चुका हूँ, लेकिन दुलल ससरी है कि मिलती ही नहीं है, पिताजी नहीं है, मेरा नाम तो शादी डाल रख दिया था, पर उसके लाल की शादी तो हुई आपके खांदान का चिराग, आपके कड़िजी का टुकळा, अरे आपका नूर नजर, आपका बेटा राचा जी बाट रहा है, तुम क्या हैं कर रही हो, एक तो हराम खोरने मेरे जेब से हजार रूपे चुरा लिए, उपर से इमामा भांजे, लड़ू खा रहे हैं, जिज जा रहे हैं, जा रहे हैं, जा रहे हैं, मुबारच झी, शिवनाज झी, मुबारच हो, क्या दिल पाया है आपके बेटे ने, फिल्पोल आप जैसा, पूरे गाओं का मूह मिल्था करा दिया, उसने, आओ बचुवा, हूं नवस्ते शिर लट्डू नवस्ते च्वा तुझको भी मेरे बेटे ने लड़ू खिला दिया है उनकी क्या मजा जब मुले लड़ू खिलाएगा अला मैं तो इंसान हूँ उसने तो गाय, बैस, बैस, बिल्ली नभी को लड़ू खिला रहा अववाला है न मेरा बेटा हुआ ला है पढ़ाई में मैं कभी जुड नहीं बलता आपके लड़के को जितने नमबर मिले हैं न खिलाज में किसे गह रही मिले पता हो, मेरा बेटा हुआ ला है पर मैं उसको मारने के लिए लाठी ले के घुमरो लाठी के बचाए मेरे हाथ में मिठा ही होनी चाहिए भी एक मिनत जेरा इआँ ये नाइ Fran तो मेरे बेटे को इजज़त की पद्वी पे बेठाया है इज़त की पद्वी पे मैंने आभी के कारण तो मेरा बेटा हुवा नमर जो पास हुआ है लीजे लड़ू खाई है अरे क्यों लड़ू बानकर अपना नुक्सान कर रहे हैं आज के यूग में चोड लुटेरे कॉले के मुँ में कालक खोदी उसने यूनिवस्टी वालों ने यहां तक बोल भिया कि दुबारा इस तरह को लड़का फेल होगा तो कॉले में ताला लगा देंगे और आप लड़ू बाट रहे है इतना बड़त होगा मैं इसके लिए मिठाई बाट रहा हूं मिठाई के ब राजाजी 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 मेरा नाम एश करना एश करना मेरा काम जहां इधर से जाता हूं मैं सब करते हैं सलाम राजाजी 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 पढ़ लिखके क्या करना यारो मुझे को तुम समझाओ मुझे को तुम समझाओ अरे खाओ पीयों होच मनाओ जिंग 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 करो ़िए राम राजाची शे설े चेसे पिसलों कि का भी हएव př रहाघ करो αथ मिलने शुन कि मामे पेड़लाजी शुत कर थीरा-व्यों पर श्रादनों मंस्तों तो रहाओ और और सलक्ट्सराइब शुर्बक्र शाल्ष है तेरहाए बख्यास नियुक्त वागं पिछांट इस नियुक्त पोई जद आहे पी आताई जेता है यहां से भाग्या जो था शुमान को हेल्व कर, मामे, मामे, तुमेचा ही हल्व कर, मामे! भाग, और कहां तक भागे गाग? वह तो गली ने दोका दिया, बिच में दिवार खड़ी कर दी, वरना में भाग जाता? मैं इसी दिवार में तेरे को जिल्लती चुनवा दूंगा! मैं कुए अनार करिये हो जग मुने चुन्वा देगे जब योगों से छूट वलता है तू अवढ Tech Laban Telecon अब दिन भर जाऊगे हल जोतोगे पहलों के बदले देत काम करोगे बाण ढ़े किन जा करें मैं किस एकल से मेल लगता हूँ जो मुझे भाल की तरह जोतए PAL तुम तो फिर भी लगता है मैं तो बिल्कुल नहीं लगता है मैं का सजाओगए मामे.. सब्सक्राइब कोई ऐट रहा है। कि तुने मुंबई का नाम सुना है दखकर देख करते हूं यार मतलब करने निचे काम करते हैं मेरे अंडर अच्छा तरह कांड़ कितनी यह दस हजार महीना ज़ता वह बात करता है यह काम ठाट मैं आप आफिसमें एर कंडिशन की हवा खाता हूँ और सुण मुश्किल से आरदास फायर में मेरे सामने आती है साइन करता हूं लटा देता हूं मां मैं बगल मैं से हट यार ए करवा यह इस तरह से बगल मेहनत करने वाला काम मेरे को भी दिला देना यार नजल के राक हो गया क्या कोई बात नहीं न वह जिस गोबर की बात करके गया है न उसी गोबर को एक दिन होसके मूपे ठोब देना तु जी जाजी क्यों है? भाणजा कुछ कहना चाहता है बात तो कहने वाली नहीं है लेकिल मैं कहना चाहता हूँ कि मैं मुंबई जाना चाहता हूँ बाबोजी मुंबई? क्यों गाउं का सत्यानास कर दी अब क्या मुंबई खराब करने कह रहा है? मैं बाद सत्या नास की नहीं है, मैं नोकरी करना चाहता हूँ नोकरी? तु और नोकरी? नोकरी के लिए हाथ पर रिलाने पड़ते हैं, तु काहिल काम चौर तु क्या नोकरी करेगा? जी जाजी, जबसे भाण जेने कडवे को फटपटी में देखा है ना, तबसे इसका दिल फटपटा रहा है कि मैं भी मुंबई जाओंगा, मुंबई जाके नोकरी करूँगा कलवे ने में पास किया, ये काहिल काम चौर पचास मरता, बी ए में फेल हुआ, इसको नोकरी को न देगा? मामा, बता ना, बी ए के बारे में जी जाजी, बी ए का सर्टिफिकट मिलना, आजकर मुश्किल नहीं है, बहुत असान है अच्छा, कहा मिल जाता है, राशन की दुकान पे, सब्सी मंडी में? नहीं, वो रजिस्टरार है ना, रजिस्टरार है जा, तुझे सर्टिफिकट क्यों देगा, तेरे बाप करा चलता है नहीं, आपका राज होगा तो कुछ नहीं मिलेगा, पैसे का राज होगा तो बहुत कुछ मिल जाएगा क्या मतलब? सुनिए जी, लो जी जी बता देगी आपसा जी मैं बताती हूँ, उस रजिस्टरार की हतेली गरम कर दी और उसे दिग्री तयार कर वाली तो तुम्हारा मतलब यह है कि मैं इसको बिना परिक्षा पास किये वे रिश्वा देकर बीए की डिग्री दिरवादू? हाँ, तो क्यों नहीं, आजकल तो आम ऐसा होता है, वो अपने वो पड़ोस के गाउं का वो कौन? जिंगुर मोती, उसने भी तो यही किया था ना, पैसे जमा किये और उसने उसको दे दी वो जी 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 रेजिस्ट्रार? हाँ, रेजिस्ट्रार को दे दिया, उसने फॉरण ना, वो कौन से बस की डिग्री बनाई? जी जी बस की नहीं, MBBS की डिग्री. हाँ, यही डिग्री बनाई, और आज देखू न, वही जिंगुर मोती, खांदा नी काम छोड़कर डाक्टर ही कर रहा है, और अंदा दुन पैसे कमा रहा है, क्यों? जी जी मुंबई में टॉप का जूतों का डॉक्टर है. वे, तुम अपनी बेहोदा तहलीलों से मुझे ब्योकूफ नहीं पना सकती हो, मैंने अपनी सारी से लगी अपने नियम अपने हुसोलों से गुजारी है, इसके लिए मैं अपनी नियम नहीं तोड़ सकता, इस घर में जाली स्रटिफिकेट और रिश्ट की डिग्रिया नही तो नहीं आएंगी, तो नहीं आएंगी, मा, ये तो बहुत जाती है, अब मैं नौकरी करने को तियार होगे तो कहते हैं, शैर मत जा, अब मेरे भीजे में पढ़ाई नहीं आती, तो मैं क्या करूँ, अब पाव कि लोग ठैली के अंदर कोई बोरी बना नाश छूज देगा ये एक अच्छा सा बीए का सर्टिफिकेट लेकरा, जी जी तू फिकर मत कर, मैं ना रजिस्ट्रार के पहले तो पैर पकड़ूंगा, फिर उसके पैर धूंगा, फिर उसका पाणी प्यूंगा, और अगर साले ने सर्टिफिकेट नहीं दिया ना तो पैर उंको सुखने नह इतुनी देर पैर धोएगा, तू तो मने आशरवाद दे दे बस, अच्छी पैर धुलाई करियो, तू वड़ी अच्छी है, तू वड़ी भोड़ी है, मेरी जिद्जी है, ये लीजी, दैया, या वाद किसी आरी, बाबु जी, ये क्या है, आर्ती, आर्ती, किसकी, अपने, कौन अपने राजाजी की धन्यदान ने सुतानिवता मनुशों मस्त्रसादेना अरे ये किस खुशी में आप इसकी आर्थी हुता रही है अजी मुबारक हो आपका बेटा बीए में फर्स क्लास पास हुआ है और मुंबे भी जा रहा है काम करने वाज अच्या मतलब आज तक यह जितनी भी बेहुदा फरमाईशे करता रहा तुमने साब पूरी कर दिया अब यह भी पूरी कर रही हो क्यों न करूँ मेरे बेटे की भविश्य का सवाल है और इसके भविश्य के लिए मैं अपनी जान भी दे सकती हूँ यह आप अच्छी तरह जानते हैं हाँ जी बिलकुल जानता हूँ करो जो तुम्हारे जीब यह अरे मेरी मर्जी तो यह है कि तुम इसे शेहर तक छोड़ने जाओ जी पहली बार मेरा बेटा गाउं से बाहर अजनभी शहर में जा रहा है वहां उसके रहने का बंदोबस्त खाने का बंदोबस्त यह सब कौन करेगा आपको तो करना है ना और हाँ जी सुनिये रास्ते में मेरे बेटे को गालिया मत देते वे जाईएगा नहीं तुम गो तुम्हेर रास्टे भरिस की पूझा करता रोंगा प्राडार जी जी अहाज कि अरे वाप भाया! इकॉनोमिक्स में 100 में से 100 इंघ्लिश में 100 में से 98 अरे history में 95 और geography में 99 चेट जी! इंतिहानों के दिनों में है ना मेरे भाणजी की तवियद थोड़ी नरम थी, इस करके नमबर थोड़े कम आये हैं इसको आप नमबर कम कहते हो, अरे भाया तवियद ठीक होती, तो क्या सौ में से देड सो ले आता देड सो आवे नहीं, मेनत तो करनी चीए न, क्यों मामे बिल्कुल ठीक बाणजे औहुة मेरत करने में क्या युए वैसे भी मैंदत करने में ना कुछ गिस्ता नहीं है वहुए वां मिश्दर राजा तुम बहुत ही महहान हो धन्यवाजी मेहत जहीन और उष्यार लड़की हो मेरा ओफिस तुम जैसे पड़ाई से भी ज्यादा पड़े लिखे लड़के को काम पर रखने के लायक नहीं है भान जे आपके कहने का मतलब यह है कि मेरे भान जे के लिए नोकरी का यहां कोई चानस नहीं है नहीं जी मैं तो इनको हाथ जोड़कर प्रार्थना कर सकता हूँ कि अगर ये मेरी ओफिस में काम कर ले तो मेरी ओफिस की तकदीर में चार चान लग जाएंगे आपका बड़ा ऐसान होगा मुझ पर जी आपने एहसान का टॉपिक छेड़ा है तो मैं एहसान के बारे में आपको खोल के बता दू कि मेरे भान जी है ना सिर्फ आप पे एहसान नहीं किया है और ये तो इतना लायक इंसान है कि इसने इस संसार में पैदा होके ना पूरे संसार पे एहसान किया है अगर बंदर जमीन में एक ठोकर मार देना तो वह तेल का कुवर निकड़ा है तो मेरी जमीन में एक ठोकर मरवादो इससे यहाँ तेल नहीं निकलेगा सिट क्यों भाया आप दसवे माले पर रहते हो ना, ग्राउंड सोर पर रहते तो हम आपका तेल निकाल देते माँमे ज़िआ है Gothic आधभी पङी burani बनाई औरे किया बाथ फहत लंबी लाइन पृचि भात अप्पर लेट हो जाएंगे ले पकड़ा ले यह निकाल मंजन ले सब तु मुझसे करवारा है तू क्या अरे तू रख ये सफ़े-सफ़े दातों में आ रह रहा हो लहाँ न माझ जब दात माझ जूगा न माझ तू सही फिर नहीं रहाँ न जो पत रसे मझवा रहा है ला वापस रख रख ला धर मोझे व और इसको घोड़ा हुआ तुमालता रही हो ताड़ी भी कमणानी है तेरी आप मैं अरे मैं तो सुभा भूली गया यार वो सुरियों को प्रडाम करना भूल गया मां बड़ी खलती हो कि बड़ी खलती हो कि एक उनट सुर्यान मसल्यान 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 पत्राटि नश्यान की दुषर वत्तर्ण को पानी घृब य। आरे ठी सफियर करहना में ज lemonuda न nota भॉत दरुमतिल को आं दंडर49 आट अब अब जाए दनाव मुख होचिडूमा में लूंगी देदेश्टाइख अच्छे तुकूट देदेख मगी रहा तूद हम अधिक्ला मेर काम्म नोद यार काम्म नीओ था मुझे अध्या था है अधिर मजाए अभी बैठी जाू बैठी जाहन सामारेगे सबरेगे अचे बैठ जाओ अचेदी अचेदे झाव मैं अभी आसाओ है है कर्वा कर रहे है कि क्या ख़ँडर करतर है यह तुछ क्या करब कर रहा है यह गामं नहीं शहरं है मुंबी शहर् जब बात कर रहा हूं और इसके पैसों पर आइस कर रहा हूं कई तरह कर रहा हूं और पर लंडन जा रहे हूं तो फिर मेरे को कलवा कलवा क्यों बोल रहा हूं अगली बार जा मिरे को मिलेगा तो काली चरण के नाम से बुढ़ाना और थीक मैं चलता हूं लिवार टेम नहीं है तीक है, एकड़वा, आया काली चरन यार काली चरन, चार चार आने में गोबर उठाने वाले काली चरन, सेट, साला गोबर दाज जडु मर गडरपुरी, करोणोपती की बेटी का पती बन गर खूद करोणोपती बन गया, हे भगवान, मेरे को भी एक ऐसी लड़की से मिला दे, जिसका बाव करोणोपती होए, आउच अ लोगोड, अरे बापरे, आरे वो म्लम साब, पुट गया क्या, गाड़ी जाँ आण गड़ी को कुचल ले लिग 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 है क्या, भाई साब, आप अचानक बीच में आगए तो मैं, तुम्हें क्या करती? पैसे आगया तो चरबी लिग या, आया आधके निवीत है क्या माज़ रहा है कुछ नहीं बाई क्रोड़ पठी की बेटी थो गठे लेको यह क्रोड़ पठी की बेटी है सेड δंबतराय का नाम सुनाया , सेड धनद्पतरायya ? शहर का सबसे बड़ा रईस , Account year उसकी एकलौथी हमें माफ करदी जाता हमारी है , अभाई साब आप हमें माफ करदी जा माफ करदी , यह जो नुकसानि होल तो पैसा कुण बरेगा ? देखिया आप फिकर मत कीजिए आपका जितना भी नुकसान है हमें बताई हम आपको पैसे देंगे तो ठीक है निकाल लिए पचास थार रुपए पचास थार? एक मिनटी बाइसाब ये क्या गुंडा कर दी है? अरे काई की गुंडा करती हम तो इंसाब मांग रहे हैं वो तो को मेरे ठेले के अलत अगर मैं मर जाता तो? तो? अरे लेकिन मरे तो नहीं न? और कहा आपका ठेला? अरे क्या भाई साब सिर्फ 200 रुपए का नुक्सान हुआ है और उसके वाज में पचास हजार रुपर मांग रहे हैं अरे तुम कौन होता है पीच में बोलने वाला? मैं कौन होता हूँ? मैं कौन होता हूँ? अरे मैं आप लोगों मैंसे एक हूँ? आपका एक गरीब भाई लेकिन माफ किजेगा मैं आप कितना ठाका नहीं जालता हूँ? जा हम डाकू लग रहे हैं क्या तुमको? डाकू नहीं तो और क्या हो? अरे 200 रुपए के वाज में पचास हजार रुपर मांग रहे हूँ? अरे नहीं आप महाल है भाईसाब आप लिदो मेरी आगे खल दी भाईसाब यह लग 2 रुपह पकड़ आप लिदो मेरी आगे खल रहे है आप जए आप जए अरे अरे जए ना इस लान गाली का पीछा कर करोणपती की महनम है चलाम बेभी है है जुकत्त्य करते व हैं अर्व hmd थे देख खच्लाइश से भी जाना बड़रantwort. है प्तप्रे दर्भा सथे र्फल्ध सब्स्राइब अधिल करो अर्दम अधिक्रण नर्षाइन हवाथ तुझे देख लूँवा, चलूट नम्बर वाया ना? जा साब, जा साब हाई टेडी हाई बच्चो, कहां गए थे? यूही, बाल को जरा गाड़ी सिखाने ले गए थी बेड़े ये, तुम्हारे माथे पे खून? क्या हुआ? कुछ नहीं अंकल वो, रास्ते में जरा सी चोट लगी तो, शायद खून निकल आया अंकल, आपने अपना कीमती रुमाल क्यों खराब करती है मेरे लिए? बेटे ये रुमाल तुम्हारे खून से ज़्यादा कीमती नहीं है अब तुम लोग डॉक्टर के पास क्यों नहीं गए? अरे डॉक्टर वॉक्टर छोड़ी अंकल, हल्की हल्दी लगाते ही न, सब ठीक हो जाएगा नाए नाए, पॉरन डॉक्टर इम्तियाज को फोन करो सोन्या दीदी, आपकी रहे शिधर जी का फोन है येस, चल पायल डॉक्टर इस कमिंग हाँ? येस सर् ये लड़की कौन है सेट जी? कौन सी? अरे जिसके माथे पर चोट लगी है अपनी ये बेटी है आपकी बेटी कैसे हुई? वो तो आपको अंकल अंकल बोलती है धनपसेट उसको भी अपनी बेटी सुन्या की तरह ही प्यार करते है मगर हकिकत में वो उनके माली की बेटी है भाराष्टा की 10 लाग की लोट्री का वाहा राजस्तान के 5 लाग की लोट्री का पिता जी, वाहा ये क्या कर रहे है तू? मेरे कोई लोट्री की टिकेट लगी की नहीं आभी तक? पिता जी, मैं आपसे एक बात पूछू आप हर महीने अपनी आधी तनक्वा इन लोट्री के टिक्टों में क्यों बर्बाद करते हैं? और लगती एक भी नहीं है बच्पन से लेके आज तक मैं यही देख रही हूं सेरगुद बॉल, करना रही है मन के लोट्री के टिकेट कीट लोट्री के टिकेट मामा, मामा, किल्वा मिलना था, कल्वा कल्वा मर्सर्डीज, मैं घून रही था मामा, वह उत्तरा चलू है उपन्ता धी का फसलिए और खूद कणॉड़ण बन गया अरे वो करोड़बती बन गया, तो तू क्यों छलांग मार रहा है? अरे मैं अपनी छलांग प्यांग आ रहा हूँ ना? आ ना? तुन्हे सेठ धनपत्राय का नाम सुरा है? वो कड़वे का ससूर है क्या? मेरे के बात करा रहे मास बैके बात प्रशक्रारय के थिताव इ मेरे से फ़स गई नहीं UK साथी अ माइ पास मुं एपनादीजब होगी मरजड़ीज उब भान जे है उसको फशाना ना तो Sigga क्या जो बढाना होगाँ मेर् जोड बढाना होगा अभी तो मिंली ठीक olacak इसट ने हैं कयो आपने अरे कैसे बना कहा बला बालर तौर आ billionaire और है बता तसा ही तूमा रही मुलाकात थी Small वो थी और हलकी बरसात थी संडे की रात थी पहली मुलाकात थी संडे की रात थी पहली मुलाकात थी मैं था वो थी मैं था वो थी हलकी बरसात थी आली शान किसी बमले से गाड़ी में वो निकली मेरे प्यार के जालन फस गई पैसे वाली तिपली ओ आली शान किसी बमले से गाड़ी में वो निकली मेरे प्यार के जालन फस गई पैसे वाली तिपली नौकर चाकर घूमेंगे अब मेरे आगे पीछे अब तो सारी दौलत होगी इन कदमों के नीचे सारी दुनिया उसके पीछे पर वो मेरे साथ थी संदे की रात थी पहले हो लाकात थी वो था मैं थी वो था मैं थी हल्की पर साथ थी हाई सर्थी की मोसम में थी घर्मी का शोला भढ़का हर मैं ने उसको देखा तर दिल में दाध से धर्का सर्थी की मोसम में थी घर्मी का शोला भढ़का पहली पहली नजर में बन गई मैं उसकी देवानी वो मेरे सपनों का राचा मैं उसकी राणी सब कुछी इसको देदी अ मैंनी उसमें ऐसी भात थी संडे की रात थी पहली मुलाखात थी मैं था वो थी मैं था वो थी हलकी पर साथ थी प्रोग्राम का पता लगा किया तो बनन ने उसके हफ़ोत बर के प्रोग्राम का चार्ट चिब आदिया इतर मा में कड की बात बता clients innerikalivaar किया तो फिश्दद ये वह मतिर Giants क्या के पीपड़ पर करें dunno मेरे पाजुअ मेरे पास maintenance मरे ऐचेन सोने कि ना सोने की तो ए पर दूंगा नहीं देदीक नो मुझा ना मेरे की तो यह कि तो यहिए तो ग़ालई हो जाए ऑड़ा मेरे दे नहीं सकता तो चीह लेले मामे देखना है कि अर देखी तो रहा हूं और क्या कर रहा हूं पाड़े आगी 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 अजीब लड़का है ए भोले नाथ मैं हर सोमवार को तेरे मंदिर के सिडिया घुटनों के बल चड़कर आता हूं वो भी अपने लिए नहीं दूसरों के फर्यार लेकर आता हूं प्रभू यह तो वही है जिसने आक्सिडन वाले दिन हमें बचाय था हे भगवान मेरे घर से दसवे घर में शांती चाची रहती है उसके घर में चूला तो सिर्फ दिल जलाने के लिए रखा हुआ है भगवान मुझे भले 10 दिन के लिए भूका रख लेकिन शांती चाची और उसके सारे परिवार का पेट भर दे भगवान सारे परिवार का पेट भर दे ये तो कुछ भी नहीं है प्रभू मेरी पिछली कली में रहने वाले नारायन चैचा का दुख सुनोगे न तो तुम्हार कि मैं क्या हर रोज आपको तंग करने चलाता हूँ, मगर क्या करूँ, मजबूर हूँ, भूले का वक्त हो न, इसलिए भूला हूँ, अच्छा प्रगु मैं चलता हूँ, लेकिन कल फिर आऊंगा, किसी और का दुख दर्थ लेकर मादे, हर हर मादे, हर हर, अरे, आप, एक बात पूछू, आपने उनके लिए मांगा, जिनके साथ आपका कोई संबन्द नहीं है, आपने अपने लिए कुछ नहीं मांगा, अब अपने लिए मांगने की, मेरी जुबान में शक्ती ही नहीं रही, आप जब अपने लिए मांगे तो अपनी मांग में मेरी मांग शामिल कर दीजेगा, मेरी अर्ज़ भी पूरी हो जाएगी और आपकी मांग भी सबर जाएगी मेरा मतलब है कि दुनों का भला हो जाएगा, अच्छा, चलता हूँ नमस्ते यह ना, मेरा भाणजा है, नाम राज़ा है इसका, यह नाम से ही राज़ा नहीं, दिल का भी राज़ा है इससे ना, लोगों की तकलिफे देखी नहीं जाती और इंसान तो इंसान, यह तो जानवरों की तकलिफ में नहीं दे सकता जानवरों की तकलिफे? अहां पूर एक जांपर एक बार मारे गाओं में है न एक बैल का एक्सिनेट हो गया था तो न वाल्टिया भर के खूड में आ गया डॉक्टर ने कहा कि इसकी जान बचाने के लिए इसको बहुत खूड चड़ाड़ा होगा तो आपको पता है मेरे भाणचे राज्या जी ने अपड़ा खूड उस बैल को देके उसकी जान बचानी बैल को अहां तो नों एक ही दिल पैदा हुए थे ना मलड़ गुरू भी सेम था ओ पॉजिटिव या मुझे लगता है कि राजा जी इंसान नहीं फरिष्टा है ऐसा शरीफ आदमी ना तो मैंने जिन्दकी में देखा है और ना ही सुना है इस टू क्यूट मैं आइम सो इंप्रेस्ट भाण जे तीर निशाने पे लग गया लड़की फिता होगी तेरे पे मामे, अजिन जल्दी पे ना भागा दो तो फिर क्या करूं अरे व इकर जो फिल्म ने होता है एक पिल्म में देखा था एक हीरो है न एक हीरोईन को पताने के लिए न भाणे कि चिरु रहनेंको चेरहा एं हीरो ने न और एक पिठाई कह ने essa लेकिन मामें हम लोग गुंडे लाएंगे कहा से और मुंबई में गुंडों की कम ही थोड़े ना यहां पब्लीक कम है गुंडे तो बहुत ज्यादा है मैं भुल्डोजर बोल रहला है अब एक धक्य में तरी अख्यू बिल्डिंग गिरा दूँगा समझार फोकट में बंकस मार रहला मतलब की बासुरी बाजा सुन किसी बिल्डर को उठाने का है कि किसी शेट को लूड़काने का है कि खाली मैदान से जोपड़े अटाने का है कि अपने को खाली में ठाने का है अपने सब कॉंट्राक लेता है अब चल तेरे मतलब की बाच्वाश बचा चाल क्या अब बेजिए बंदी बजार की गर्दी में तेरी किसी ने पोकेट मार दी कच्रे की पेठी की पेदावार तू ये काम मेरे बाद बता मेरे कू कि तेरे पा प्रेक्टर में अंगार लग जाएगी फोन के अंदर ही फायर कर दूंगा ना तो तेरी हर जगह से दुआ निकलेगा शानी यह नबस्ती जी हाँ समझते मतलब की बात कर ओ जी आपका नामी बुल्डोजर है अब तेरे को मेरे से जास्ती को इस सॉली इदर दूसरा देख रहला है कि लगा और टकत तेरे गिरा दो बिल्लिंग पानी के टंग्ये के साथ तेरे को किसी को लुड़का ने गए क्या नहीं जी रस्ते से हटाने का है क्या नहीं जी किसी वह अस्पादाल पहुचाने का है क्या पिर कोई छोगरी के साथ दुरित्री है क्या नहीं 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 कि यह रागला प्रहला है यार मैं बताता हम बुल्डोजर भाई यह बताएंगे तरसल है ना मार खाने का है मार खाने का है इत किरम बोड पे यार लाइब किरम बोडे तुम इधक्ता क्या तू नाम बोल बाकि अपने पे छोड क्या आपको या तक कोई माने वो टैंक नहीं जाना जो बुल दोर को लिटा दे वे बुल भाई बुल भाई मेरी बात तो सुनो हमारे कॉंटेक्टर न तुना उल्टा है मेरे को माने की बात कर रहा है मेरे बुल भाई बात क्या है कि मेरे बांड जी को ना एक लड़की से प्यार हो गया तो तो प्यार में रोब जहाड़ने के लिए मैंने एक स्टोरी बनाई है उसमें आप विलन की तरह लड़की को जाके चेड़ोगे ये हीरो की तरह आएगा आपको कुट्टे की तरह मारेगा अभी तक मेरे को कोई पुलिस ने हाथ नहीं लगाया यह माचिस की कांडी मेरो क्या मारेगा आई इसी तक कर दूगा ना कि इसके आरपार हो के तु भी तोबी समझ निच्चे जाएंगा भुलबाए भुलबाए मार खालो ना आपको मेरे प्यार की कसम तो अब यह काम कर काउंटर बेजा पैसा दे उस छोगरी का नाम एड्रेस दे उसका तिया पांचा करने का ही तोप लगे जाएंगा बहात अच्छा लग रहा था यह मेरे गुलाब की कली मेरी चम्मक चलो इधर क्या कर रहे लिए चलना तेरो को आहिंगी गाडन लेके जाओंगा अक्का मुंबई फिराओंगा रानी बाग में पिंजने के सामने कड़े हो कि आप उन साथ में चनी खिलाएंगे न बंदलोग क्या बोलती है यार ये जड़के को छेड़ता है ये बंद जी वो देख उसने है ना चाकु निगाल लिया सही टाइम है चला जाओंगे बंद गुडत लेजा लग के साथ ले बंता काम नी बनेगा यार क्या बोलता तू पेट में गुसाड़ूंगा अत्री निकालूंगा टीटू कु टाटा काटू चल जाओ अरे भैसा भैसा मुझे अंदर कर दूगा अरे बैंजी मुझे अंदर जाना दी एक खपड मारूंगी बैंग किसको मोलता है अरे चमिया कित्ती मेनद कराएंगी चलना में इधर के लगी को छेड़ने है गाटन में आत्ता करें दूसरे कौन से लड़के ने पैसा दिया इस लड़की को छेड़ने का अरे तू ढूल ले ना उदर जाके यार भी रटा देखना यार बास वटो पुलिस कहां से आ गई है अरे आज रवीवार है रवीवार के दिन पायण उड़सवारी के लिए खंडाला जाती है अरे खंडाला कहा से जाएंगे अरे वहां जाने के लिए तो हमारे जेब में फुट्टी कोडी भी ना है ओ पर चेन बेज़के पैसे लिए थे ले तंडे अरे हाँ वो तो गुंडो को दे दिये मामे यह तेरा दात सोने का हैじゃあ कि दे दे ना मामे माम मे दे दे न दे न लम नख्य ret बदा यार दिल्लार तुझे कैसा चाहिए अब अब कर दाते ज photographed जल्कुल है जो बश हत आ मामे, तुने बोला था, के पायल का खोड़ा बिदक जाएगा, उसके बाद जाके मैं हेरो के तरह उसका बचा लोगा, लेकिन पायल का खोड़ा बिदके का कई से, अरे बिदके का क्यों नहीं? क्यों? मैंने अस्तवल के आदवियों को खुझली की दवा दे दी है, तो जैसे ही पायल गोड़े पर बैट रही है, वो आदवी ने आदवी ने खुझली की दवा हाथों में लेकि घोड़े की टांगों पर लगा दी है, उसके बाद अबला काहा हो जाएगा, उसके बाद तो लेकिदर जा रहा है, पाल घबराना मत में आ रहा हूँ, चल उए इसके मुंड़ी का गई यार, अरे दे गरदन के आसबस कही होगी, जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, बाद में, मामे, मामे, पायाल, पायाल मैं आराओ, अने काया आराओ, मैं तो जा आराओ पायल, पायल, पायल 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 बचाओ पायल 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 उजे बचालो मेरा बचालो बचाले आराओ पायल पायल बचाओ पायल राजाजी पायल पायल पायल, घबराना मत अदमें खुट घबरायाओ पायल पहन बहलो फैंच produkt गुभा बहला पाद़ला ई mo ऊसरे कैन को गवा खुप्व confrontation आć करति हट अफ अध्रमा गवाज ऑद फाल में आ आकुामा पाद अब को ने अे मैं टता है अध्र में अध्र पाम घा है अध्र करें अ अ अ, इरे करें अ अबें! आरे! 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 आरे मैं! मैं उठना चाह रहा हूँ! अरे मैं उड़ क्यों ने रहा हूँ अज़ा हूँ अज़ा दॉक्तर बोल दीक्रा बोल अरे आपने मुझे किस किसम की पट्टी बांग रखी है हाथ पाउ बांग दिये मैं खुझा भी नहीं सकता हूँ अरे अरे डाक्टर साफ गॉम है अज़ा गूम हो गया है है जब शौक साब राजा नाम का पेशंट वर्म नमबर सिक्स्थीन में है पूरा प्लास्टर में पैक किया हुआ है, मिल जाएगा, मिल जाएगा, वेरी इसी तू द्रेस हिम राजा ओ, सॉरी राजा, ये सब कैसे, क्यों ये लो, अंगूर खाओ राजा जी, आपने इसकी जान बचानी चाहिए इसलिए आपका शुक्रिया दा करने आई है मामे, मामे ये फिल्डिंग तो मैन है की मैन आप दा मैच इसको कैसे मिल रहा है तो कुछ कर मामे भणजे में तेरा ममम हूँ, मैं नहीं करूगा तो और कोड करेगा तू लेटा रहे, मैं आता हूँ बंद करते हैं अंगूर खिलाना अरे मन्ने तो ये ससुरा बिमार गम और बदमाज जादा लागे है अरे अंगूर आये थी राज्जा के लिए और खा बिखारी रहा है क्या मतलब? ओ जी मतलब ये है कि ये लेटा वह आदमी राज्जा नहीं है राज्जातम वह है तो फिर ये कौन है? माइन अटवान देखा ये निटवर लाल है आप दोनों की दोनों इसे थोड़ी देर और अंगूर खिलाती रहती ना तो ये सारे अंगूर खतम करती ना डॉक्टर साब ने यह इशारा कर दिया था तो हम दोनों ये पता लगया था कि आपकी अगली मुलाकात हॉस्पिटल में होगी जी नहीं, आपका वॉलेट हमारे पास आकर गिर गया था जब आपकी रहे थे माले बढ़ जे, अब तु पेट भरके अपना बतन खुजा, पर्स बिल गया पर्स बिल गया बोला क्या? रास्ते में तो कह रहे थी ये कहूंगी वो कहूंगी, बोला सो सोनिया जी, पायल जी क्या कहना चाहरी थी? जी कुछ नहीं देखिए अगर आप अपने दिल की बात अपने साथ ले जाएंगी तो मेरे मन पर पोज रह जाएगा बोल दीजे न जी, मैं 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 बोलना बोलिये न मैं जी वो मैं आपसे फिर कभी कहूंगी पायल पायल आप ही पता दीजे न सोनिया जी पायल जी क्या कहना चाहती थी? पर असल जबसे उसने आपको देखा है उसकी रातों की नीद उड़ गई है है हर घड़ी खोई-खोई सी रहती है जबसे आपने उसकी जान बचाने की कोशिश की है न तब से उसको सच मुझ कुछ हो गया है क्या हो गया उसको आपसे प्यार हो गया है है तेरी प्यार ने ये क्या कर दिया बहतने लगा दिवाना दिव तेरी प्यार ने ये क्या कर दिया बहतने लगा दिवाना दिवाना दिव समर का नई समाने से भी सरम हो गई तेरी प्यार ने ये क्या कर दिया बहतने लगा दिवाना दिव क्या कर दिवाना दिवान से दिवान रस द्रम क्या कर दिवाना दिवा ev Ч調 क दिवाना में खुश्बूर है, ऐसे ही जाने वफा, दिल में मेरे तू रहे, रंगी नजारे हुए, वासम सु नहरा दिखे, देखू जा तक यहा, तेरा ही चहरा दिखे तेरे प्यार ने ये क्या कर दिया, दहने लगा, दिवार हादे, संहस्ता रही, संहाने से भी, सरम हो गई, बड़े मुश्क्र कर दिखे, बड़े मुश्क्र दुल्हां लगे ये जमी, दुल्हां लगे आसमा, तू सामने जब रहे, अच्छा लगे ये जवाँ, तेरी बशा चाल ये, इस सिंदगी के लिए, हर दर्ग सहलूंगी मैं, मेरे खुशी के लिए, तेरी प्यार ने, ने क्या कर दिया, तहने मता, इवाला ने, सम्हान का लगे, सम्हानी जिवी, सरम हो गई, बरी मुश्क्र आप कुछ भी सुदरजा, इस अवेली का ओने वाला मालिक हो मैं, जाब आप कुछ भी बोलो, आम अंदर जाने नहीं जाएगा अरे तुँ हमको रोक रहा है, राज जाती को रोक रहा है अरे वाचमान, क्या कर रहें आप, यह हमारे महमान है, आईए ना अंदर जाईए तोरी आपको वाचमान ने भाहर रोक लिया अरे नहीं, पायल जी, मुझे बिल्कुल घराब नहीं लगा वैसे भी चोकितार ऐसे ही होने चीए वरना कलको हमारी गहराज़री में कोई भी यह रहागे ना न तुगहरा आमारे बंगले में घुच जा वई जी मामे, यह तो घास काट रहा है माल ली तो नहीं है भाण जी, तहने फिल्मों में नहीं देखा हर बड़ा आदमी है न, अपने घर में घास काटता है हाँ, लेकन क्यों? वो इसलिए कि इन विचारों के पास है न, पैसा बहुत होता है तो इनका आना टाइम नहीं काटता है तो अपना टाइम काट लेकी न, घर में घास काटते है मामे, यानि काने वाले टाइम में हम लोग भी घास काटेंगे है भाण जी मैं कैची मैं पकड़ूँगा कैची मैं पकड़ूँगा बेटा, जैसा मैंने तुम्हारे बारे में सुना था, वैसा ही पाया है आउ बेटा, अंदर आउ, आउ मा में, तु भी अंदर से घर को देख लोगा भाइसाब, तु अंदर से घर देख, मैं भाहर से देखता हूँ बाइसाब, तरह दिखाओ न घर आईए न, चलिए न, कैसा है घर पस क्लास बाइसाब, ये फाइब की फाइब कार किसकी है ये सारी की सारी गाड़िया हमारे सेड़ जी की है अरे प्रेवकूफ, आज ये कारे तेरे सेड़ जी की है लेकिन कल मेरे राच्चा की होने वाली है इसलिए मैं तुम लोगों को पीछे लेके जाता है पीछे का अपने खमरे में लगता है पीछे बुड़े ने अपने लिए कोई खाज बेडरूम बनाया होगा इसलिए मा ले जाता होगा पेटे जल्दी सी चाय लेका आप क्यों चाय बना रही है घर में बहुत सारे नौकर तो होंगे ना पेटे नौकर तो बहुत है लेकिन सब अमरीका गये हुए है यहां तो नौकर भी अमेरिका जाते है शादी के अबाद धाबाद को तो सीधा चांद पे आँ भाई साफ ये थंडे थंडे पानी का तालाब किसका है यह भी हमारी सेड़ जी का है पार जे बाई गॉड एक तम जेश बॉंड लग रहा है तू तो हां मामे 007891011 बाद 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 में अब बता तरको सौते गिंती आती है शुब चाप हमा मार मामे अच्छा मा मारो ना आ अच्छा मामे एक बात होता है क्या है त्यारना आता है तो डूपता चुनिक यह यह तका सोच रहे हो अरे भाई में यह सोच रहा ता कि मैं अपने जीवन के भविश्य के बारे में सोचकर व्यस्त हो गया तुम्हारे भविश्चि के बारे में तुम बज़र्ग सोचेंगे यह भी संचे है तुम्हारे पिता झागर में कोई बाप करने के लिए गाउं जांग अगर अगर मैं आपको पसंद हूं तो मैं अपने आपको भागेशाली समझता हूं मैंने तो कभी सपने भी में नहीं सोचा था कि मेरी बेटी के लिए इतना शरीफ, सुशील और हुनहार कामाद मिल पाएगा अरे नहीं, क्या करें हूं? बाड़े बैठ मामे, आखरी बार रिक्षा में मैट रहे हूं आईयो सर बाड़े, अरे वो दे कोड़े कड़ुआ अरे कड़ुए भाई रड़ुए अरे कड़ुए भाई अरे कड़ुए लगता है वो आदनी आपको बुला रहा है इनको पेचामारता नहीं हूं क्यों दिमाखाब पर रहा हुगा ? अारे ! अरे मामे तो बड़ा हरामी यहा औरे इसका पिछह करें क्या मना आदमी है इसका पिछे क्यूं करें तो छोट्बता आदमी है जाले साले का दिमाग खुराब हो गया थीक तो करना पड़ेगा ना अच्छा आटो यस आले अरस्टा काटो जो अच्छी आप वेलक्म जो मिस्टर चालवेजी सी, हलो अभी तुम लोगो इसको जानता नहीं है अभी तुम लोगो इसकी स्टोडी मैं बताता हूँ यह ना एक अमीर आदमी की बेटी को फसा के खुद अमीर बन गया कि मेरे सटर को सारा शायर जानता है अम्हेरा सब्सक्राइक है अम्हेरा सब्सक्राइल डियार की है लेजार तो बहुत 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 कर दो चाहिए तो जाने लेगा तो साधी खर लेगा तो साथ में कुछी पर जाएगा अरे सेट जी मारा तो भाग खुल गया आप अधारे मारे ऑफिस में कौफी पीओ छोड़के सेट करोड़ी मल जी ओजी मैं काली जर्ण बोल रही हूं बोलो भाया तोड़के ओजी मैं इसलिए फोड़ किया कि आपके साथ बहुत बढ़ा धोक्ता हुआ है कि मतलब यह है कि राजा नाम के जिस लगे को आपने नौकरी पर रखका है ना वह बहुत बढ़ा फ्राट है जी उसके सारे सर्टिफिकर जार्ली है है जी पैसा देकर खरीदा उसने मैं तो गहता हूं जी उसको फोर्ण ओक्रिस निकाल दो ठीक है ठीक है भाया तोड़के जाला मेरे ससुर को बिकारी क्या रिया था अब पता चलेगा आपने मुझे बुलाया सर आईये है आईये है मारी ओफिस के मुकदर को चमकाने वाले आईये आप बैटी है ना जबने को मुझे देखकर खड़े क्यों हो जाते हैं अब खड़े हो जाने के बच्चे मने इतनों घुस्तों आवे लेकिन कोई शब्द नहीं मिल रहा है अच जब दो बड़े आदिम बात करते तो बिच में टांग नहीं डालते क्या बोल रहा है आप बुरामान पानिया मैं तन्ने इसी वक्तों की से निकाल लियो बस कारण क्या है? अब रख नीचे! कारण क्या है? और कारण एक हो तो मैं तेरे क्व बताऊँ यहां तो कारणों का धेर लगा हुआ है तो महीना हुआ तुझे आफिस में, 20 दिन की छुट्टी लेली, 20 दिन भी ना बोले नहीं आया और जो भी आफिस में काम किया, तुने धंका नहीं किया करेगा कैसे, आता होगा तो करेगा ना और सबसे बड़ा कारण तु यह है, कि तुने मेरी ओफिस के साथ फ्रॉड किया है तुम्हारे सर्टिपेकेस डिगरिया मार्क्षिक, जो तुमने मुझे दिखाया था और देखकर मुझे पसीन आया था ना, वो सब डखली है, जाली है तुम्हें कमटन के पास जाओ, तुम्हारी बाकी के पैसे ले लो, और इधर से चले जाओ, आइंदा कभी भी इस ओफिस में कडम रखने की कोशिश की, तो मैं थारी कांगे तुड़ा दूँगा ए, कटोरी मल कटोरी मल नहीं, मालो नाम करोणी मल है जो भी है, मल या नल है, अपनी जबान को लगा, तुम्हें मालू है, तुम किस की शान में गुस्ता की कर रहा हो, वो राजा जो आने वाले कल का रहिस जादा बनने वाला है, रहिस जादा तु और रहिस, अरे, दो दिन में कटोरी लेके रास्टे पर भीक मांगते हुए नजर नहीं आया, तो मेरा नाम करोणी मल नहीं आ, तो ठीक है, अपना नाम बनल लेकिल, तैयार हो जा, क्योंकि जिस आदमी की बेटी के साथ मेरी शादी होने वाली है, उसके सामने तुमारी अउका धिकार ही हो वाली है, अल्ला के नाम पर देदे, देदे देदे देखा, यही है बर्कुरदार एक बात तो बताओ, इस शेहर का ऐसा कौन सा बेवकूफ इंसान है, जो तुम जैसे निकम में ना कारा, बेहूदा लड़के को अपना दामाद बनाना चाहता है ओहो, अरे बेवकूफो, बेवकूफो, वो इतना बड़ा रईस आदमी है, कि उसके नौकर भी तुम लोग से जाना रईस होंगे वेचलावत, क्योंकि मैं चलाओगा तो तुम्हारे इस सड़े ओफिस की छट का प्लास्टर गिर जाएगा और वैसे भी ऐसे घटिया ओफिस में खड़े रहना, हमारे जूतों की आन, बान और शान के खिलाफ है ए मिस्टर आन, एक बात तो बताओ, यह तुम्हारे होने वाले ससूर इस शाहर के कौन से राके में रहते हैं अमीरों का पता पुछना बिगारियों के पुरान यादा थे, इसे छोड़ दो और तुम सुनो, अपने सड़ेवे आफिस के पेपर तयार रखना बहुत जल्द तुम्हारे इस कमाल खाने को राजा जी खरीदने आ रहे है शिवनाद जी, आपका बेटा मेरा दामाद बने, ये मेरे लिए सची गर्व की बात है लेकिन एक विनती थी, ये रिष्टा तया करने से पहले अगर आप अपने बेटे से भी पूछ लेते तो बेहतर होता संदी साब, बेटे से क्या पूछना? मैरे खांदान में बुजर्गों ने कोई रिष्टा बेटों से पूछ के नहीं किया है और मीरे बेटे की मज requirement की वह खांदान की प्रमपरा को तोड़े या मेरे हुकम के खिलाफ आवाज उठाये मेरी दरफ से आप रिष्टा को पकाई समझाे एच apparent 95 अपने बेटे के सर पे सहरा देखना अपने घर पे बहु लाना माबाब का सबसे बड़ा सपना होता है मा मैंने आप लोगों का सपना बहुत बड़ी जगह फिक्स कर दिया है इन बिचारे बिचारे मिट्टी के कोठी में रहते हैं अरे इनके गोदाम के अंदर इतना अनाज नहीं होगा जितना उनकी तजोरी में रुपिया है कि जितनी उनके पास इंपोर्टिट गारिया है शिवनाद जी हमें यह पता नहीं था कि आपने हमें बेज़त करने और हमारी पगडियों चालने के लिए घर बुलाया था चलो जी चलो कलेजर ठंडा हो गया पूरी विरादरी के सामने मेरे इज़त खाक में मिला दी अरे वह 20 गाउं का चौदरी है तुने उसको बिगारी कहीं दिया अरे छोड़िये ना बाबुजी अब आपका बहुत बड़ा समय आ गया है अब आपके दोस्त बताना मामा कैसे होना चीए ज मुम्बई चलिया ना बाबुजी पूरी रमाण खतम उगई जिजज़ी पूच रहे है मुमबई में क्या है एक बात बता इतने बड़े घर की बेटी से तो शादी करेगा तो शादी के बाद वो अपने महिलों जैसे बंगले को शहर से छोड़कर गाउं की इस मिट्टी के मगान में रहने को तयार हो जाएगी मतलब तू अपने अससरों के घर जाकर उसकी दौलत प्याश करेगा मैं इस रिष्टे के लिए तयार नहीं हूं बभजी आपको यह रिष्टा मंजूर नहीं है बिलकुल मंजूर नहीं है यहां है नहीं बड़े घर के रिष्टे को ठोकर मार्आ रहा हें अनृ टोकर मार रोहा हूं शुकार मैं तो वह मेरे बराबरी का था मैं इसकी बराबरी का तहसे जाएthinking मेरे अची पर देखते मेरे सरस्ञी तेरी पखड़ी नीकलके मेरी ठोकरों में आ जाए मां ये तो मेरे साथ चला डेख राजा जी आज तक मैंने तेरी हर मांग हर जित पुरिकी हर बात में तेरा साथ व्याव टेकिन आछ आज मैं तेरा नहीं, इनका साथ दोंगी मा ये तु क्या कह रही है, तु मेरा साथ नहीं देगी हाँ बेटा, क्योंकि जब बेटे की शादी होती है तो मंडप में मा अपने पती के साथ बैठती है और जिस मंडप में तेरे बाबुजी नहीं होंगे वहाँ बैठना मेरे लिए पाप है ठीक है, आज मेरा साथ कोई नहीं दे रहा है बाबुजी भी नहीं दे रहा है, मा भी नहीं दे रही है अम्मा में तु मेरा साथ चल रहा है कि नहीं पढ़ जे, तेरा मम्मा है न, तेरे साथ गया था, तेरे साथ ही आया था अब वापस भी है तेरे साथ ही जाएगा अज देगे तुम मेरे नाल चल आज रवाज भी नहीं देजी यार क्या धरमशाला मेरी सहेली मेरी बहन की शादी धरमशाला में देखो बैटी मेरी चितनी आउकात है उतने में कर सकता हूँ ना आपसे आपकी आउकात पूछी किसने ये मेरी सहेली की शादी है इसकी डूली मेरे घर से उठने जा रही है इसलिए इसकी शादी किसी धरमशाला वरमशाला में नहीं किसी शांदार होटल में होगी लेकिन बेटी में? लेकिन मेकिन कुछ नहीं होटेल मतलब होटल किसकी चिट्थी है बेटा आपके बाहिजा परदाब जी की चिट्थी है लिखा है लिखा है आने वाली दस तरीक को उरकी बेटी की शादी है हम सब को वहां बुलाया है अध्या पता शता है नहीं माली की बेटी की शादी है दो चार दार उपर तो टिक टो में लग जाएंगे मिलना वागा हमको पड़ी है समान बाहिए लेती हुई शादी में जाने के लिए वाण जी सजामट तो बहुत अच्छी है और लाइटिंग का सिस्टम तो वारे गाओं की शादी से बेटर है मामे यह पीछे किदर जा रही है चक्कर काटके आएगी अच्छा अधर अधर सोग्र मैं कीजम रहते हैं वहां में कैसे रह सकता हूं वहां मरसे रहते हैं अच्छा आपके भी सेड़ी है सेड़ धनपत्रा है लेकिन सेड़ धनपत्रा है तो आप है न क्यों मजाग करते हो पेटे मैं तो सेड़ी का नौकर हूँ इस हवेली का माली क्या माली ओ में तरी जितने भी गुणगाओं कम है नजाने पिछले जनम में मैंने इसे कौनसे करम किये थे कि इस जनम में मुझे ऐसा दामाद मिला है जो हर लालत से दूर जिसने किसी किसम की कोई मांग मुझसे नहीं की यह बगवान ऐसा निस्वारती दामाद आज की युग में मिलना तो एक तरफ सपने में भी दिखना मुश्किल है मैं चाहता हूँ भगवान दुनिया में हर माबाप को ऐसा ही दामाद मिले और ऐसे ही रिष्टेदार मिले जैसे कि मेरे दामाद का मामा है शादिलाल माम में क्या सोच रहा है भाणजे तेरी महबत के चकर ने मेरी सोनने की चेन बिक्वा दी उगड़ी में गंगूठी थी वो भी बिक्वा दी परस्नेलिटी के लिए सुनने का दाथ मूह में था वो भी बिक्वा दी है माम में तु हर वक्त अपने बारे में सोचता रहता है जरा मेरे बारे में सोच मैंने क्या क्या सपने देखे थे बैया करके हनीमून करने स्विट्जर लाइंड जाओंगा लेकिन अब तो जिंदीगी में ना स्विट्जर है ना लाइंड है ना हनी है ना मून है लोग यहां हमने आपकी सुहागरत का इंतजाम तबेले में किया है अच्छा मा में मा में तबेले में इंतजाम किया है तबेले में मैं तुमसे कहना चाता था मैं यह कहना चाता था कहना यह था मुझे यह मुझे कहने दे तो मैं पूरी रात यूँ ही कहने में ही गुजर दोगे क्या हाँ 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 तब बेले में अकेले में हाँ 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 अकेले में बज गया तब ला तबेले में अरे बज गया तब ला तबेले में हाँ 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 सजन लिल्ले की मस्त खड़ी है रात बड़ी छोती है बात बड़ी है फूल सभी पिखरे है तूटी लड़ी है हमको जहां मिलना वहां मैस खड़ी है हम मैस खड़ी है रचा चलो अकेले में। रचा चलो अकेले में। बच गला बड़ी में। हाई हाँ हाँ ीयां… है याँ जुम्रित लय या नईनी ताल चलेंगे सिम्ला चलेंगे या भौबाल चलेंगे हाँ जुम्रित लय या नईनी ताल चलेंगे सिमला चलेंगे या भोबाल चलेंगे ऐसे भला तिरहां में पाहे चले हां आओ कई चोरी से भाग चले हां आँ भाग चले हां हस गई जा जमेले में पच्च गया तब लात बेले में आँ राचा चलो अकेले में पच्च गया तब लात बेले में आँ पच्च गया तब लात बेले में कि मामे मामे इन भैसों की नाणी मर जा है इन भैसों ने मेरा इधर तर शिंग मार मार के मेरा शरीर में गुम्ड़े बना दी अरे शरीर क्या तेरी तो पूरी जिंदगी में गुम्रे पड़ गए हैं मामे घर से गया अब डॉक्री से भी गया अगर ऐसे पूरा टाइम चलता रहा ना तेरा तो मनने भी कुछ सोच रहा पड़ेगा बस मामे तेरी सोच से तो मैं बरबाद हूँ तू अब मत सोच मत सोच तू और मामे मेरे जखमों को गुदाम समझ कर उसमें क्यू नमक भर रहा है क्या बात है पड़े आते आते तुम लोगों की बाते सुनी बड़े उदास लग रहा है कुछ नहीं जी वो कलेजे पे टेंट साइज के छाले पड़ गए है ना वो फूट रहे हैं अरे कि zia सेजजी मैं उनका मामुली माली हुआ तो क्या हुआ ले वहा मेरा भी कुछ हग बंता है उन पर एक बादे हमारे कोई भी काम दे कैसा भी काम दे उन्हें इनकार मत करना है क्योंगे सेड़ जी आदमी की वफादारी और इमानदारी का इमतहान लेते हैं और अगर आदमी उन्हें पसंद आ जाए तो सीधा नौकर से जनरल मैनेजर तक बना देते हैं तो लोग तयार हो जाओ मैं हराम खोर हूँ मुस्से लौकरी क्यों करवा रहा है बंजी माम में बंजी माम में अच्छा करता है वह हमारे सेड़ जी यह मैंक के कांट है और यह चेक खबने में भीज दिया है सेड़ जी यह मेरा दामाद है उस दिन यह शादी में तो बहुत दूबला था यह चाने कितना मोटा कैसे हो गया ने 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 शेड़ जी मैं तो राज्जय का मम्मा हूँ इनका दमा तो मेरे पीछे खड़ाया जा बंजी माम में सामने से हटेगा तो आओगा ना बोजन भार सेड़ जी आपने उसे शादी में देखा होगा अरे शादी में तो यह सेरे में था मैंने इसकी शकल देखी नहीं मैंने कहीं और इससे देखा है सेड़ जी चोटे मूटे लोगों को आपने देख भी लिया तो क्या फरक पड़ता है मैं आपके पास इसलिए आया था कि आज करता क्या था जाड़ू पोचा मुझे वो तीनों ट्राप्ट एडी चेहें जी और वो चार बजे की मीटिंग अर्श के लिए सबको बोल दिया है ना जी ते मीटिंग हैस तो हापन विकर इस वेरी इंपार्टन लिए मैंने तुम्हें कई देखा है नई मैं देखा है सेटी निया और देखा हूं आपको देखा हुआ तहां तो मैं आपकोwald देता है नहीं देखा है मैं देखा है में बोल रहा हुआ हूं'S आप नहीं देखा है सेटी मैं बोल रहा हूं सची बोल रहा हूं आप में देखा था तो मैं आपको बोल देखा नहीं देखा आप आप इस गरीब के घर पधारे बड़ी महरबानी हुए आपके अरे तु खड़ा-खड़ा मुख्या देख रहा है जा जागर पाइल से कहें कि उसके सासों ससुर जाएं जब आग जल्दी जी शाब एक बाद पूछो जरू पूछी बुरा मुझमानी यह का यह आप ही राजा की ससुर है जी हां आपको कोई शक हो रहा है तो फिर आप यह घ अरे बेटा तू तो काला टीका लगाया कर कहीं तुझे किसी की नजर न लगे देखिए जी आप तो हमेशा मेरे बेटे को निकमान नालायक कहते थे लेकिन उसने एक ही काम जिंदगी में ऐसा किया है जिससे उसके सारे आप धुल गए हमारी यह चांद सी बहु जो लिया है बेटी मुझे अपना ससुरनी अपना बाप समझना और मुझे वही लाड़ मागना है जो कि बेटी अपने बाप से मागती है अब बेटी पर थोड़ा संकी हूं कभी को गड़बू करूं तो सवाल लिया करना है अजी इससे सिर्फ आप बाते ही करते रहेंगे या जो पहले दीन दिल की किताब इसके सामने कोल की रख दूँना ले विती अची भाई साथ हमारा बेटा का अंदर हो ना भाईजी आईए राजा जी जाची जाचा जी कैसे आगार? मा! राजा जी मेरा चांद जी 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 जाची तु वहां सा तो बड़ी बड़ागी हमार कर रहा था कि मैं कुरोडपती की बेडी से शादी करूंगा यहांगे ज़डू मार रहा है यह पूछा मार रहा है इतने बड़े आदमी मगर बाहर देकी कैसे घास काटन जी जजी अब आयो तो डो चार गंटे तो इधर रहोगे ना काहे का कंट्रोल वो है ना वो वो शैर में कीडे मकोडे बहुत होते हैं तो उनको मारने के लिए दवा छणकनी पड़ती है दो तिंदिर के लिए घर बंद रखना पड़ता और लोगों को गेस टाउस में रहना पड़ता है तो हमें ना सारे वही पर एकजाद इकटे रहेंग करेंगे हैं अरे पैकर मत कर वेटा अरव तो हम तो बहुत से मिलने आ याए थे उसको अशिरवात देने आए थे उससे मिल आशिरवात दे दिया हमारा काम हो है अब यारू कि क्या करेंगे शाम वाली गाड़ी से चले जाएंगे अरे भाई साब ऐसा किसे हो सकता है क्यों नहीं हो सकता अभी तक आपने हमें सेवा का मौका भी नहीं दिया और आप जाने की बात कर रहे हैं भाई साब क्या है ये अपने बेटे से मिलने की जिद कर रही थी वरना फुरसत है ही नहीं फसल पक्के तयार खड़ी एक दिन भी देर की तो सारी फसल खराब हो जाएगी अप फिर अपने घर की बात है फिर आ जाएंगे ये भी ठीक है तब ऐसा किजिए दो मैने बाद हमारी बेटी सोनिया की सगाई है तब आप जरूर आईएगा ये सोनिया कौन है बागुजे मेरी साली समझीए न तू तो कह रहा था कि पाइलीन की एकलाउती बेटी है तो फिर उसकी बेहन कहा से आई तो मैंने कब कहा कि सगी बेहन है मगर सगों से भी सगी है इसलिए उसकी सगाई है मुबारक हो, मुबारक हो, मुबारक हो अरे इसका काम तो हो गया पर मैं तो अपना सेरा लेके अभी तक भटक रहा हूँ कोई है क्या और कहा है, शाल्दी लालकी शाल्दी के लिए जासू चारू लळा, बच्चाए रात हल्दा सासुजे धारो लल्ला, मचाए रात हल्ला, सासुजे धारो लल्ला, मचाए रात हल्ला, अभी तो पकड़े मेरे कलाई सासुजे धारो लल्ला, मचाए रात हल्ला, सासुजे धारो लल्ला, मचाए रात हल्ला, लाए कभी कुल्बी सोभोसा कभी लाए मौहों में बिठा के वो हाथों से किलाए लाए कभी कुल्बी सोभोसा कभी लाए मौहों में बिठा के वो हाथों से किलाए वालों में गुलागों का गजरा सजा लीची लीची बादों से मुझे बस लाए कभी दिलाए जुल्बा जुल्बा कभी दिलाए जुल्बा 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 कभी दिलाए जुल्बा जुल्बा किसे मैं बचाओं बनाएं क्या बहाने किसे मैं बचाओं बनाएं क्या बहाने हर जित अपनी मेरी ना कुछ माने बड़ा रसिया है बड़ा है हर जोई अब मेरी आउपां करेगा रस्वाई कुझे खबर ना है कोई कुझे खबर ना है कोई जाने साजा मुखला साजू जी धारो लल्ला मच्चाए नात हल्ला साजू जी धारो लल्ला मच्चाए नात हल्ला साजू जी धारो लल्ला मच्चाए नात हल्ला साजू जी धारो लंसे का जी था आरे ऑल अच्चा सजय अच्चाए नात हुआ कि अधर कि ड्यायर हुर्स ऐंग करद दता है अधेधार करें का करद दो तो ने सब्सक्राशा अन्यार कर दो टावीया अधेदर कि तुम्हें फॉलाएं ने लाके दावilt नामरे कहीं निहां फॉख अन्मक攻ी ए mujer कि अध forgiven कि अश… कवा मूँ खुपते जा रहे हैं भून अ लगपती सेठ आपको बोल flash । मैं तेले से कह रहा हूं ऐं, लोटन की बाद वा वाओ, क्या जान है, हैंजी क्या शान दाल कपडे पेंगें यह कपड़ सिए करो unsी करोरपती सेठ मनदहाखे दिये ना जिसकी टैकसाईल की मिने हैं गाडियों की फेक्टरी हैं तेरे को है देख रहा है इधर के अलिगड़िका ताला लग गया क्या बहुत बड़ी बड़ी बात ने करके मेरी नोकरी को लात मार के निकल गया था कि तु किसी करोड़ पती सेड़ की एक लोती बेटी से शादी करने वाला है तो फिर यहां वेटर बन के काई को गुम रहा है सेड़ी क्या बात है क्यों आप लोग मेरे दामाद का मज़ाग उड़ा रहे हैं इसलिए कि एक दफा यह हमारे मुँपे थूक के हमारा मज़ाग उड़ा के गया था नहीं नहीं सेड़ी यह ऐसा नहीं कर सकता यह बहुत नेक और शरीफ बच्चा है शरीफ हो रही है अगर यह शरीफ है तो दुनिया के सारे शरीफ बदमाश है अरे यह एक नमर का फ्रॉण है तो इसको जानता नहीं है यह मेरी आफिस में काम करता था और नोकरी के लिए ऐसे सेडिपिकेट्स लेकर आया था ओ याद आया तुम इसके ऑफिस में थे इसकी फैक्टी खरीदने की बात कर रहे थे मैं भी उदर था और तुमने मुझे से कहा था कि जब दो बड़े आदमी आपस में बात कर रहे हों तो मुझ जैसे छोटे आदमी को बीच में टांग आड़ाने की क्या जरूर थे अरे धनपत राई जी आप भूल गए इसने हमको विखारी कहा था और ये भी कहा था कि आप जैसे विखारियों को अमीरों का पता पुछने की पुरानी आदत होती है और कहा था कि चौराय पे खड़े रहे कर भीग मांगोंगे कहा था ना भूल जाओ पार्टी है कम और इंजोई असेल्फ कम बेटा कम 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 फगरट आईये आईये आबे आईये कम कम चेरप कर दो माँने आईये कर Index, एक कम फार्टी हैै कर दोलों फसोफने माँने मत्ता उनले येश़े वे रहे iOS ुछने एंप इंपार्टी JOंक आईये Ubery तूने मेरा मजाग उड़ाया है भूल गया अपनी योकात अब अपने सूट के बटन खोड़के उसमें अपनी योकात टटोल अब टटोल भी रहा है वेकूफ चाले भूल गया अब जिस गाव के अंदर तु भैस चराकर गोपर बेच कर रोट्टी खाया करता था उस गाव के सरपंच का एकलोता बेटाओं में और इस मैफिल में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो सूट में अपनी योकात चुपो के बैठें और चोटें अब तु खुद इ क्यां यह मोड़ी चश्मेवाली को वह चल गया है अरे लाग वाटों करोडो लड़के अमीर बढ़ने का सप्ड़ा देख तो मैं ने देखा तो कौन सा पाप किया है कि अगर चाहां कि मैं कॉलोपती की बेटी को फसा कर खुद कॉनो पती बन जाहूं तो मैंने कौन सा मेरी तक्दीर बड़ी खराब निकली अब मुझे क्या पता था कि जिसे मैं कवड़ोपती की बेटी समझ कर डोल डाँ रहा हूं वो कवड़ोपती की नहीं एक भुक्रबाली की बेटी निकलेगी ये तुम क्या कहो गटे अब हिंदी बोल रहा हूं मिया एक मिनेट ये अरे मैं अकल कांदा तुमको सेड धड़ पत रहा है इस बंगले और कोटी का मालिक समझता रहा मालिक क्या यार तुम तो कंगाल पती निकले मैं सच बोल रहा हूं यार बुरा नहीं मानना यार तुमारी बेटी से शादी करके मेरी तो जिन्द की बर्बाद होगी आप खामका पता जी पर इल्साम लगा रहे है उन्होंने कभी नहीं का कि वो मीर है उन्होंने आपसे कभी अपनी हैसेत नहीं चुपाई आप घर चलिए अब अटो है रोज नए कपड़े पैठना रोज कलबों में जाना अब मैं तो फरेम में आ गया यार मुझे क्या मालूम अगर मुझे मालूम होता कि तुम्हें माली की बेटी हो तो मैं तुम्हें से शादी करता कलवे अब साले गोपर में फसे वे तलवे अब अब अच्छा किया तुने यार मेरी पोल खोल के बहुत अच्छा किया तुने मैं तो बहारा दूर रहा जा यार कि मैं कैसे अपने बीवी को छोड़ कर यहां से भाग जा हूँ अब यार मैं सच्छी बोलो यार मुझसे नौकर का काम नहीं होएं मैं बहुत ठक जाता हूं यार तो भागने का बाहरा दूर रहा ता मिरे को चांस मिल गया का सोच रहा था कि बीजी के साथ ताज में खाना काऊंगा यह ताज के बहरे का टुपा पहरा दिया मेरे को इसा नहीं करते हैं तुम्हारी ब्याता है उसका कोई कुसर नहीं है चाहिए तो मुझे जूते से मां लेकिन उसे छोड़कर मैं जा मैं तुम्हारे सामने हाथ जोड़ता हूं अच्छा लड़का है वह तुम्हारे जाए तुम्हारे से इतना काम नहीं होता यार यह परतर माचो कपड़े दो मामें यह फटका मार के जो मेरे वह जिंदगी में फटका लगा है ना क्या बोलू मैं मामें बर्बाद हो गया ना बेटे ना रोते नहीं मैं जानता हूं वह बहुत नेक और अच्छा लड़का है वह तुम्हें छोड़कर नहीं जा सकता बेटी वह वह वापस आएगा देखना खल सुपर जरू वापस आएगा वह बेटा आएगा शराब पीकर जवानी में कौन नहीं भैगता है अगर अगर जो और आपने चला को अगरिएगर के बुद्धु लाट कर दो अगर आएगा वामे तुष बोलता है ना मेरा मूड़ खराब हो जाता है ले ओरा घर और ये रहे बुद्धु अरश आरो कोई लाटा जी बाबुजी बाबुजी आगए कौन क्या बोला बेटा दोनों कौन दोनों अरे वही मामा दी और राजा जी राजा जी आख या मेरा चांद अरे मेरो पच्चा कैसा है तू ठीक मगर बहु का है आप भी कमाल करते हैं बहु पहली बार घर आ रही है तो जाहिरे टांगे में होगी अरे अभी तक उसका ग्रह प्रवेश नहीं हुआ तो घर के अंदर दाखिल कैसे हो सकती है फैर मैं आर्पी लेक्या आती हूँ बहु नहीं आई है माँ बहु कि नहीं है जी जाजी आप गुदर पता है वो मेलों में रहने वाली अमीर लड़की है उसने है ना शैर चोड़के गाओं के मामुली जोपड़े में आने से साफ इंकार कर दिया जी पता है वो कोड़पती बाप की इकलोती बेटी है ना पहले तो राजजा जी की मेरे गरीबी के रंग के बारे में पता लगा ना उसने अपना दिखाना शुरू कर दिया बात बात पर ताने देने लगी फिर बात गालियों तक पॉच गई और उसका कॉड़पदी बाप है ना मा अरी वो तो मेरे साफ नोखर वाला बरताव करने लगा बाबुजी ने तो बेटा जवानी मी तेरी यादाश का मज़र हो गई है तेरे ससुर का नाम सेट धनपत राय नहीं है परताप सिंग है परताप सिंग जो धनपत राय की यहां अधना समाली है उसका नोकर है सर्वंट्स कॉटर में रहता है कि वहां तुने हमसे लाग जूड़ फला में में वहीं पहिजान गया था लगर फेविरे तेरी इज़द के लिए मैंने तुầremosिर पुझ नहीं का वहला तो अबने क्योंकि तुने उसके दौलत की लालजम से शादी की थी और जब तुझको उसकी घरीबी का पता चला तो तेरे दौलत के अर्मान टूट गए तेरे सबने खाग में मिल गए और तू मौका देकर वहां से भाग निगला यह है तुम्हारा बेटा यह एगली आटे हती है कि अगली के साथ अदो फेरे लिया के साथ एक वचन होता है एक कसम होती होता है हर कसम हर वादे को लाग मार के चलाया आज तक जो कुछ भी तू ने किया अपनी मर्दी से किया आज तू मेरा फैशला सुन आज के बाद तुछ पर इस घर के दर्वाजे बन और इस घर के दर्वाजे उस उत खुलेंगे जिस दिन मेरी बहु मेरी घर की इज़त इस घर में वापिस आएगी आज के बाद हमेशा के लिए ये दर्वाजे तुछ पे बंद है तुछ पे मा मैं वा नहीं जाओगा तु बाबुजी को समझाना बाहर का रास्ता उधर है मा इस जगा पर मेरा भी बरुबर का दिकार है मैं नहीं जाओगा प्ष्छ हाओगा ही अ मैं तीरी माथ को हैना तेरे जणम होने के पहले से जानता हूँ, तिर को गर से बाढर निकालने के बाद वह क्या से онधूगी होगीविलitted कर अभुद मिरे नहीं गया आगो से नहीं होतम हृक गि मैंने की थी ना मा को मुझे जुत्ता मारना चीए था ना जुत्ते खाने का इतना ही शौक है तो मा घर पे और जुत्ते मेरे पास है चल वापस चड़ते है बड़ा होता हो रहा है तो मुझे जुत्ता मारने के लिए अरे अगर मैं घर वापस चला गया ना तो अपनी बीबी स चलियर, मुंबई चलना है मेरेको पर मुंबई जाने के पैसे कहा है एक मन देखा न अब क्या देख रहा है? क्या चेक कर रहा है? अर चेन बेच दी, अंगुठी बेच दी, दात बेच दिया अब क्या मनने बेचेगा? अरे, तेरे कर दो कसाई भी न खरीदेगा ? आरे अरे तुको सोच न See जाय तो जाय कैसे न तु भी गज़े ए तो सोच सकता है में इतनी अक्कल होती है तो मैं तेर शाद थो पड़ी रदता पर सोच तो ही सोच ठीक है मामय सोच लिया चलो चलो चुछिक तो कहा हमर्के सबके साथ सबचदाई और मैंने अट में से पहले पहले मुम्बई के लिए निकलना हुगा है पापा जी अगर आप भुरा ना माने तो ये सारी की सारी बोरिया उठा कर मैं ट्रक में रख दू सारी के पर लिए आप मुझे मुम्बई ले अरे आप इनकी बातों का बुना मत मनिएगा इनकी तरफ से भी मैं हमाली कर दूँगा पकी बात है अजी पकी लग जा कहां पर धन्यवाजी तु बोरी उठाब मैं अंदर बैठता हो जी हाँ बैठ जा मामे हाँ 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 लाजा पाइल देख कौन आया है तेरे प्यार में ये क्या कर दिया पहकने लगा दिवाना दिल तेरे प्यार में ये क्या कर दिया पहकने लगा दिवाना दिल संभालना नहीं संभाले से भी सनम हो गई बड़ी मुश्किल तेरे प्यार में ये क्या कर दिया पहकने लगा दिवाना दिल पहकने लगा दिल ख्यालों के दिन गुजरे न अब एक पल साथी मेरे तेरे बिन तूने मुझे दे दिया दिवान की कासिला चलता रहे गुंद भल चाहत का ये सिलसिला तेरे प्यार ने ये क्या कर दिया बहकने लगा दिवाना दिल सम्हा नहीं सम्हा ले सभी सनम हो गई बड़ी मुश्किल बड़ी मुश्किल चीचा है ऐसे तुझे भरलू मैं आघोश में मैं बूल जाओं जहां तू ना रहे होश में तुझको बना के पुदा तेरी बादत करूं बूले ना तुझको कभी इतनी महबत करूं तेरे प्यार में ये क्या कर दिया बहत ने लगा संभाना ने थी संभाना ने संभाने से भी संदम हो गई संभाना जुझक करूं आप अपापा जी आपने ड़न्पू रोप दिया बहाद दरसल यह है जब तक दो चार रोट्टी से पेट पुझाना कर लू तो यह गाड़ी निया चलती उससे, ओ चार दिन का सवरा है डादी, यह लीजे प्रताप अंकल के लॉट्ट्री के टिकेट, चेक कर लीजे अंच बार। अल उप्रताप अरे इससे पकड़ जा रहा था, फढ़ो उस्यान來, आरे परताप, तेरी 10 क्रोड की लोट्रि निकली मेरे और यह लॉट्री, नहीं शेची ठीक से देख लीजे इक बार 1956 लीजे इसे बन्हड आरे पद्सक्रोड की लोट्रि निकली ए तेरी मेरी लाट्री और दस करोड मैं हम अमीर हो गए बेटी मुझे यकीन नहीं है हम लोग अमीर हो गए है 10 करोड क मारिक हो गये हम लोग 1 पिटी हम महीर हो गए कि अमीर हो गए हम अमीर हो गए हम लोग अमीर हो गए है आे हैं है kto तोड़ा तका मार दो एक बार मार दो जी और पेशाणा पता शात है नहीं आपने हमको नहीं पेचाना ओछी पेचानेंगे अब कैसे हम पहली बार सब्सक्राइब करें तो नहीं हो और पाइल पैर दीदी आधा इनी सोनी कुड़ी इनी सुशील कुड़ी नूँ वो नसी बुजला छड़के चला गया कुटा कमीना लेकिन चाचा जी आप चिंता छड़ देओ कि इससे शादी कौन करूगा हम कुरबानी देंगे चाचा जी हम आगए है न यह मेरो छोटा प्रोचिंदा ये करेगा इससे शादी हाँ तो मड़ी इनसेट कर दिया मेरी जारा हूं आजा बाणगे तुने आज है न अपने माद में का दिल तोड़ा है तोड़ा है तुन्हे दिल अरे जिदिक इवर पैसा कमाने का सफ़ला देखा और अजब पैसा मिल रहा है तो उसे लात मार रहा है पर मैं भी एना तेरा दिमा अगर आपने मेरी इच्छा पूरी नहीं की ना तो मैं आपके पैर में क्या पूरे पतल में कुद्ध कुद्धी कर दूगा पैर चोड़ पैर चोड़ बोल तुछ दुख है तुख की स्टोरी इस तरह है कि मेरा एक भाण जाय है नाम उसका है राज्जा मैं बहुत प्यार करत कुछ कर दो कि मेरी करोणपती लड़की से शादी हो जाए ताकि मैं ना दुनिया के किसी भाणजे पर डिपेंडेंट न रह सकूँ अरे इस बाबा की ताकत को तु जानता नहीं अगर मैं चाहूं का हावाओ का रुख बदल कर पहाड़ों में सुनात कर दूँ जानता है यह क्या है यह चाकू के नीचे क्या है चाकू के नीचे केके है केक है नहीं केक है केक है केक कोई मामूली केक नहीं बाबा का केक है असर के विना वापस नहीं आता यह ले बालक यह केक तु जिसको किलाएगा और तेरे प्यार में दिवानी होकर आईस से भागेगी जैसे मजनू की पीछे लैला रोम्यो की पीछे जुलियेट उसके पीछ तेरे पीछे कॉन, समझ गया। सेक्रेट्री, वह 20 लाग का जो चेक है वो खना एंखना कमपनी को भीजवा देना। 20 लाख? हलो, अमेरिका से, एक मिनट मेडम आपका अमेरिका से फोन, अमरीका से? हलो लक्षमी स्पीकिंग अच्छा वो आपके कंपनी में हमारे एक्स्टा पेमेंट आ गया है तीन लाग डॉलर का वो पेमेंट साथ दिन के अंदर भीजवा दिजिए ओके ओ देवी जी नमस्कार घबराओ नहीं मैं तो आपको बस ये केक खिलाना चाहता हूँ हाँ आज मेरा है साथ मेरा है साथ मोचने है जी और आफने की ऐख जेला है और यूदि बंदर के लिए चाहुअं दॉत्यौच केग खा लिया तो शादी लाल के बीचे शाली करमेंग निये भागेगी हpiej अरे मेरी माँ अरे बसकर बच्पन से आज तक मैं कभी पेड़ पे नहीं चड़ा लेकिन कुदिया की बच्ची तूने है ना मेरे को आज पेड़ पे भी चड़ा दिया अरे मैं तरय हатता हूं तू दू चली जाओ अरे चली जाओ equations और का अंगा髑 तुम्हें इत्नी भीत्मीज नहीं में कि का सांटमे से कैसे बाते करनी चाहिए जांदेरो या कौन है ? शॉरी और जान में और आया मैं जो गलती की इसके लिए में माफे मंगने के लायक तो नहीं हूँ मगर मैं अपनी गलती का अइसास कर चुका हूँ और मैं अपनी धरम पत्नी को लेने आया हूँ मैं जानता हूँ बेटे, तुम अपनी पत्नी से बहुत प्यार करते हो, उसके बगार तुम रह नहीं सकते, मैं तु ये भी जानता था कि एक दिन उसको लेने के लिए तुम वापस जरूर होगे, इसलिए मैंने तुम्हारी पत्नी को शादी के उसी लाल जोडे में सजागे र जाँ देख क्या रहे वेटे, उठाओ और ले जाओ अपनी पत्नी को यही है तुम्हारे असली मुहबबत, असली धरम पत्नी अरे तुम्हें मेरी बेटी से नहीं इन पैसो से प्यार था, इन पैसो के लिए तुने मेरी बेटी से शादी की थी इनी पैसों के वज़े से सब के सामने तूने मुझे जलील किया था और इनी पैसों के वज़े से तूने मेरी बेटी को ठुकड़ा दिया अरे बेटी का दर्द तो वही समझ सकता है जिसके खुद की बेहन या बेटी हो तू क्या समझेगा तुम्हें पैसा चाहिए न, उठाओ, उठाओ जितना उठा सकते हो, और अगर ये भी कम है, तो दूसरा कमरा नोटों से भराओ है, लेके जालो कि नीत बात याद रखना, पैसा दे रहा हूँ, बेटी कभी नहीं दूँगा, आप मुझे गलत समझ रहे से, सुरजी, आप मुझे गलत समझ रहे, अब बड़ा बेशारम आदमी है तो, अब ही तक यही खड़ा, अरे इसको तो मालूम नेगी, या खड़ा क्यों है, इसकी जगा को यह और होता, तो गाहां को आटिकिन कटा के यह फौरड यहां से चले जा अरे शहर के सामने अपनी बीवी को जलील करके उसे ठोकर मार कर चला गया, अरे मर्द, पत्मी की इज़त और आबरु के लिए अपनी जान देते थे हैं, उसे सरे महफल बदनाम नहीं किया करते हैं, और तुमने, तुमने तो सारी कहानी ही खातम करते, लेकिन फिर भी एक सल लहात देती हूँ, तुम जवार हों डुबाराब शादी तो करोगे ही, लेकिन जिस नड़की के साथ भी दुबाराब शादी करो, उसको कभी किसी के सामने जलील मत करना, उसे महनत की रोटी खिलाना, क्योंकि महनत की रोटी की एक निवाले के लिए पत्नी अपने बाप की करोड़ों की दॉलत को ठुकरा सकती है लेकिन शायद तुम यह नहीं समझोगे तुमने बिल्कुल ठीक समझा यान एंजानम मैंने ऐसे रास्ते पर खदम रख दिया है कि मैं जितना अगे बढ़ता जाओंगा मेरी मंजिर उतनी ही दूरूती जाएगी यह बाबुजी ने बहुत पहले कहा था कि जब दिमाग काम नहीं करे तो बस उपर वाले पपरोसा रखो और आगे बढ़ो तो भाईया हम तो आगे बढ़ते आप जैसे बड़ा इंडेसलिस्ट अगर इस फैक्टी को खरीद ले तो यह फैक्टी डल जाने कहां से कहां पहुन जाए मैं तो कहता हूँ यह हिंदुस्तान की टॉफ फैक्टी बन सकती है ठीह टॉफ फैक्टी राजा आप इसे जानते हैं क्या अच्छी तरह से जानता हूँ यह यहां काम करता है जेहां आफ काम की बात करते हैं मैंने इस जिन्दगी में काम के पीछे इतना दिवाना इंसान आज तक नहीं देखा तीन महिनों से काम कर रहा है लेकिन दस आदमियों का काम अकेला करता है नजाने कौन से जुनून सवार है इस पर नजाने कौन सी दिवानगी है बहुत खुब आपके मुलाकात करवादू मैं नहीं कोई जुरूद नहीं और उसको पता नहीं चलना चीकी मैं यहां पर आया था क्यों है कोई बात आओ बेटा आओ आओ बेटो यह जो तुम्हारा बाप खड़ा है ना इसके दिमाग में थोड़ी सी अकल डालो क्यों क्या हुआ बेटी यह जो पैसा होता है ना इसके पाउं नहीं होते हैं लेकिन पाउं वाले से सोगोना ज्यादा तेज भागता है इसलिए पैसे को भागने में तुम्हार आदमीं हो तुम छुपरो मैं तुमसे अग्वारा आदमी हूं नहीं ना मैं बिटिया से बात कर राहा हूं बेटी कल मैं एक इसझील फैक्ट्री देखी है उसके आगे बढ़ने के चांचित बहुत अच्छी मैं चाता हूं कि वो फैक्ट्री तुम खरीद ल मैं चाहता हूँ कि वह फैक्टरी तुम खरेद लो जैसा आप ठीक समझे अंकल तो फेर ने काम में देर क्यूं उठो आप उठीए आप उठीए पहले आप उठीए आप उठीए आप उठीए आप उठीए अच्छा थीक हो नो साथ में उठते हैं लेट्स गॉ। लेट्स गॉ। आप हटिये। पायल, पायल, मेरी प्यारी-प्यारी पैन, कितने चल लिया। एक प्राठा तो खाती जा। भावी, मुझे भूक नहीं है। लोग कर लो, गल। स्वेरे से ना तुने कुछ खाया है, ना कुछ पिया है। ऐस तरह कैसे चली जाएगी। एक पराठा तो खाले पैन। चले अंकल। चलो। यहाँ तो बहुत गर्मी है। बस इतनी सी गर्मी से घबरा गई। जरा नजर घुमाके तो देखो। बस शिताग के आग में सिर्व को इसनी चल रहा है। तक यसके पिविस को पस्मेजाए। राजा भाईया, राजा भाईया, आपको मनेजर साहब ने बुलाया है। अरे भाई, इतनी जल्दी नहीं है, पहले खाना तो खालो। अरे भाई, खाना तो जिन्दीगी पर खाया है। अब कुछ काम कर लें, बाद में खाना खालेंगे। चलो, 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 चलो यह मेरा टिशिन का आ गया? राजा भीया, चलो, मुस्तवा टिफी नहीं गाया है। ने, खाना है ना हमारे पास, दोनों बैके खाना खाते हैं। चलो, साथ में खाते हैं, आज साथ में बिसमिल्ला करते हैं। आज के दिन, हर सुहागन अपने पती के हाथ से, कुछ लेकर करवा चौत का व्रत खोलती है। आज तुम दूर ही सही, तुम्हारी जूटी रोटी खालूगी। मैं समझूगी, मेरा व्रत पूरा हो गया। आज जीन दे रहा, जीन दे रहा। मेरे मखनो, वर्त खोल लो, सेरदा कुछ खात दा नहीं तो सुख गया तुसी। क्या है। पाइल पैन, यह क्या कर रही है तु। बही जो हर सुहागन अपने पती के लिए करती है। लो कर लो काल, कौन सा पती। आपकी कितने पती है। अब कोई हैगा। मेरा भी एक ही पती है। राजा। देखा, देखा जी आपने। इसने राजा के लिवरत रखा। तब भी तो मैं कहूँ कि स्वेरे से इसने कुछ खाया पिया, क्यों नहीं। ओ जी सुनो, अगर यह राजा के पास वापस चली गई, तो फिर साटा की होगा। मेरे प्यारे मक्षनों, तुसी फिकर ना करो, तुरह अपने मक्षन ना कमाल ते देखो। ए वरत एजार राजे वस्ते आखरी है। आज इते बाद सारे वरत साटे चिंदे वस्ते रखेगी। मैं जरा चाचा जी नूं मिलो आपले। अरे बस का रहे, और कितने दिल भगाएगी। बाबाजी। मेरे पैर, मेरे पैर। एक बाबाजी, अरे मेरे को बचानो। आरे भाग भाग के मेरे पैर में चालने बढ़ गया है। इस शेर की कोई गली, कोई सडक नहीं बची। जहां पर इस ने मुझे ना भगाया हो। तमझ गया बालक। लगता है वो तुमसे ज़्यादा प्यार करने लगी है। प्यार? है, तुम्हारा ये हाल देखकर लगता है तुमसे वाइल्ड प्यार किया है। कोन है वो तुम्हे भगाने वाली। लूसी। लूसी एक इसी जानवर का नाम लगता है चार पेरो वाली जानवर वो देखो ऐसे खड़ी है जैसे मेरे साथ है ना साथ पेरे लेकर ही मानेगी लगता है रॉंग नमर लग गया ओ बाबाजी सब कुछ रॉंग हो गया केक खिलाना था एलफ और लक्षमी को और खा लिया एलफ और लूस Georgcture ने लूसी तुम्हारी जिंदगी की कड़वा हाट में समझ गया ये कड़वा हाट धूर करने के लिए ये लिए मिठा केक अब ये कोण सा केक है नपरत केक हो ये जिसको खिलेगा और से नपरत करने लगेगी चीक है ये केक तो मैं लुसी को खिला की रहूंगा लुसी ये खाले मैं कहता हूँ खाले मैं तरे हाथ जोडता हूँ खाले अरे ये क्या करें आप? ओ जी मैं केक खिला रहा हूँ आप मिस्टर? हाँ वो ही मैं केक वाला मिस्टर उस दिल वाला आज फिर से केक अजी क्या है जी आज है न मेरे टोमी का बस्टे है तो जब तक मैं टोमी के एक दो रिष्टेदारों को ये केक नहीं खिलाऊंगा तो वो पुरा मान जाएगा दिन तूट जाएगा उसका तो आज मैं आज आपका केक नहीं खाया मैंने मुझे बहुत दुख है लेकिन आज मैं आपका केक जरूँ आपका को आपका केक अरी अरी यह तो नफूलत वाला केक है कि अब यूज़ कमीने के फिलाज है मुझे तलाख आप एक बाप होकर अपनी बेटी को तलाख लेने का मशौरा दे रहे इसलिए कि मैं अपनी बेटी के पती को अच्छे तरह से जानता हूं कि वो कितना नीश कमीना और मक्भार इसा है मुझे उसकी कुछ परवा नहीं लेकिन आज वो एक मेहनत का शिंसान है पिता जी मैंने खुद अपनी आँखों से देखा है वो अपनी मेहनत से अपना और अपनी पत्नी का पेट भर सकते हैं पिता जी तुम इस कागस पर साइन करती हो या नहीं नहीं संदी जी वो कर लो गल ससुल भी आ गया शमा करना संदी जी हम लोग शाद गलत वक्त पर आ गए हम लोग यह सोच कराए थे कि हम अपने बेटे में और बोग में सुला करा देंगे तो मैं पता नहीं था कि यहां पर तो नौबत तलाग तक महुंच चुकी है आप हमारे राजा से इसलिए नाराज थे क्योंकि वो काम चोड़ था दूसरों के पैसों पर एश करना चाहता था दूसरों पर बोश था लेकिन यकिन करिये भाई साब हम इसा बिल्कुल नहीं है उसे अहसास हो गया है कि अपनी मेहनत की कमाई का मज़ा कुछ और ही होता है उसने अपनी गलती का प्राइश्चित कर लिया है और प्राइश्चित से बढ़कर कोई सजा नहीं होती आज मैंने अपने बेटे को प्रैक्टर में पसीना बाहते वे देखा तो जिन्दगी में पहली बार मेरा भी सीना फकर से भूल गया मुझे भी लगा मैं नौजवान म हमें इसलिए ठुकरा कर चला गया था कि हम गरीब थे लेकिन आज मैं आपके बेटे और आप सब को इसलिए ठुकरा रहा हो कि आज मैं अमीर हूँ अच्छ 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 तो कहानी की असली वुनियाद यह है मैं तो अपने रूठे वे संधी को मैना ने आया था मुझे क क्या पता था कि मेरा संधी जो है उसे बड़ी जल्दी दौलत की हावा लग जाएगी पर माफ का ना भाई यह जो सारी दौलत और शान और शौकत है यह आपके अपनी मैनत की कमाई हुई नहीं है लोट्री से आई हुई है लोट्री एक किसम का जुवा उतार जुवे की सभी दौा ठाव करता है लोट्री दौलाट्री की पैशेक ओको जो माई वोलता है लोट्री और आसे नि deriv I तुने मेरे बाबुजी पर हाथ उठाया आप साले हाथ तोड़कर इतना दूर फेक दूगा छे जनम लग जाने ढूंड़े मैं चलो दर, चलो दर चल, चलो दर चल बाबुजी आप क्या करने आए आपर बेटा हम आपने बहु से मिलने आए थे अरे काहे की बहु, अरे काहे की बहु यह लोट्री के बल पर अमीर बनने वाले इनके रिष्टे भी लोट्री की तरह होते लोट्री लग गई, आदमी करोड़ पती नहीं लगी तो काहे का पती वैसे मेरी यह राय मेरे ससुर जी की बारे में मेरे पत्मी की मेरे बारे में क्या आरा है? deadly यह मुझे नहीं मालू चरब आ आए अजम तुछल मैं आता हूँ सुनो मैं तुम ससे माफ़ी मंगने के लिए आया था तुम न मुझे माफ नहीं किया मुझे बहुत सुनाया तो तुम्हारे बोलने का मुझे इतना बुरा नहीं लगा, जितना आज तुम्हारे चुप रहने का लगा है मुझे, बाबुजी और मेरी मा की बेज़ती हुई, तुम चुप रही, अच्छा नहीं लगा मुझे कमाल हो गया, साला हराम खोर बत्तमीज, अपनी बुराईयों को चुपाने के लिए, खाम का हम सब गोल बैटगरते लागया, भई हम कुत्ते हुए, तो चाचा जी भी तो कुत्ते हो गया, और नहीं तो क्या, सेट जी, अब मेरे लिए क्या हुकम है, लो कर लो गल, अच्छा पता शिता है नहीं, गल असी नहीं करांगे, गल चाचा जी करता हुए, यह लो कागस, और इस पर साइन कर दो यह क्या है, पता जी वो कागसात है, जिन में मैंने लिख दिया है, कि जितनी भी दौलत आपने मेरे नाम की थी, मैं वो सारी दौलत आपको वापस दे रही हूँ, और अपने असली दौलत के पास जा रही हूँ, अपने पती के पास, मतलोब तो अपने बाप को छोड़कर मजबूरी है पता जी, बेटी पती के पल्लू से पल्लू बाद कर अगनी के जितने फेरे लिती है, बाप का हग उतने ही गुना कम हो जाता है, और पती का हग उतने ही गुना ज्यादा, मेरे पती का हग आपके हग से साथ गुना ज्यादा है, क्योंकि मैंने अपने पती के सा साथ फेरे लिए हैं नए जीवन में प्रवेश करने जा रही हूं आशिर्वात दीजे जाने से पेले मेरा भी फैसला सुनती जा आज तु इस घर के आशो आराम को ठोकर बार कर जा रही है लेकिन एक बाद याद रखना गल अपने गरीब पुती के घर में बरतन मांचते मांचते तेरे हाथ घिश आए और चूला फूंकते फूंकते तेरी आँखों में आसो आ जाए तो किसी तक्ये में मूँ छुबा कर रोना लेकिन इस घर की तहलिज में दुबारा कदम मत रखना आप जा तक्ये में मूँ छुपाने की नौबत नहीं आएगी पिता जी मैं अपने पती की हैसियत जानती हूं अपने पती के घर में शायद मुझे सर रखने के लिए तक्या भी नसीब नहों कि अपने पता जी के साथ चौड़ दीजे ने अचपाई तू क्या सोचती है पिता जी से रिष्टा तोड़के तुम पती के घर में सटला जाएगी और हम लोग हाथ मलत दरे जाएगी इतने दिन से हम चाचा जी की सेवा कर रहे है कभी नम की लसी कभी मिठी लसी और कभी आलू का पराठा ओजी आलू के नहीं घोबी के पराठे ते मुली के पराठे और वो जो सुर्सु का साख खाया था की डाल के वो कुछ नहीं और पता है मैं तुम उसर वकर बोली जा रही है और ये चाचा जी कीतनी सेवा करने के बाद तू क्या सचती है क्यों मारा चिंदा बिल्कुल त्यार करें आए उनमें अब सोड़ा जो मैं कैता हूं चुप करके करतीजा वर्मा तो आपड़ाद वाने में टाइम नहीं लगता मुझे डिदी रापतां अधु पारदा आपड़ा था लेके चल और एख रहा हां पड़ी आइड यह क्या के रहे बीटीसू? मैंने अपनी आखों से देखा है बाबुजी, वो कमीना मक्षन और चंदा पाइल और माली काकब को जबरदस्ती उठाकर ले गए है और वो पाइल की शादी चंदा से कराना चाहते है इसका मतलब है, जो कुछ हो रहा है, मेरी बहु की मर्जी की खिलाफ हो रहा है तु सोच क्या रहा है, जाके मेरी बहु और संदी को बचा जा रहा काय का संदी और काय की बहु, जब वोलो कोई रिष्टा ही नहीं रखना चाते है, तो हम लोग क्यो नाता रखे नाता तो तुमने तोड़ा है राजा, पायल ने नहीं, वो तो आज भी अपने पिता का घर छोड़के तुम्हारे पास आ रहे थी, सिर्फ इसलिए कि वो तुमसे बहुत प्यार करती हाँ हाँ कोई प्यार बार नहीं करती, इस अब ड्रामा आये, ची तूची राजा जुत्य खाता तो बहुत अच्छा होता, ना आप खाने का दिल कर रहा है, तू जा रहा हूं पाल को बचाने, न मैं भी तू आ रहा हूं, तो चल ला बचाने, तू बचाने, आख रहा हूं वह साब हमने आपको पहले कह दिया था, हम सिर्फ दो गंदे के लिए बैंड बिजाएंगे, मुझे अमरिश्पुर के शूटिंग में बैंड बजाना है, क्योंकि हमारे स्टेश का बड़ा लाई है अरे मैंने तुछ अपना बेटा समझ कर सीने से लगाया, और तुने मेरी पीट मेरी चाकू खोब दिया और चुपाई चाचा, तर लुपता शाता है नहीं, हम कमीने नहीं, बताई शी कमीने अगे है, हम पैसे की खतर, खड़े-खड़े बजार में अपने बाप को भीच देते हैं, और तो तिस केती मुली है, है अगे, जल्दी से बंद कर अपना ये ड्रमा, तो अपने कपड़े पैर कर शादी के लिए तैयार हो, अरे ये क्या कर रहा है मखण जी, शादी शुदा नर्की की फिर से शादी करने जा रहे हो, अरे कानून अं जुरू में, क्यों अकिल से अगे हुआ तो इसके जयादत का पहला हगदार तो मैं आ हो गया मतलब ये मतलब ये-जब तक मैं पायल को तलाग नहीं देता तक तुम्हाद साला अशहाजात का पीररा हगदार है नマतलब क्या क्या ये-जबोर्न फाल को तलाग दने होत निए ये क्यारे है और पैसे के लिए मैंने शादी की, मगर! अरे आके फाड़कर तुर लेफ्ट में क्या देख रही हो? इतनी स्टीटी बजाया समझ में निया? चुप चाहँ आप खड़ी रहो? और आप क्या खुजा रहे हैं? जब तक 50 लाग रुपे नहीं मिलेगा ना, मैं नहीं साइन करूगा! क्या करते हैं? हमारे पास ना फूटी कोडी बिरी है? भाण जी तुजित मत कर, देख गरीबों का प्रॉब्लम समझना है ना, गरीबों का फर्स बनता है इसकी भीवी है ना, सोने जेवर पहने हैं, सोने की हैना जी? आौहँ जी तो फिर ऐसा करो, सोने की जेवर उतार दो, भयाने की तोर पिर दे दो मेरा भांड है ना, इस में से काज़ निकालके, पहन निकालके button और साइं कर देगा त् currency अज जैवरोम के लिए टोलों चली जाएगी उतार मैं नहीं कड़ती उसने पर नहां आ史 निमा में तुस्में खुश नी पाएगा ना ना मैं मुढ़े बैठके परमुटा फाणके घुचाउंगा अच्छा ओठीक है चिंदे उतार दे कपड़े अपने नहीं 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 तो मैं नहीं साहिव गरूगा अधर दे अधर दे तुझे तुले इटरेस पेडिकरी पेली ह पुञजी और की कर रहा है नई जि अअcken नेश्म श्रय ने काली हृतार दे ओख्थ ओ्परम यांब हृतार दे खिर्यतं अड कुली मारा था हिए और अपड़ा बंगा आए टुमने मार क्यो रहा है मार क्यो रहा है तेरी शाधी होड़ी तुछटी में खड़ा है जल चलके कपड़ बचलके आते लाहोजी फड़ाओ वाया वाया जाने थी थी तीयार हो के आया साब मुझे मेरे पैसे देजो बुझे मंरीशपूरी के शूटिंग में बैनबे जाना है तुझे मरीशपूरी के शूटिंग में बैन भृणर के छाना है सुiges और यॉघक नपता अधर जा बैनर्मे जाना है आईये रिटा के ना result रिखॉप पहलेगा यहाई अ ठीस क्रेंगे अरे मेरे जिजी, मेरे रोली पॉली जिजी, मेरे प्यारी प्यारी जिजी, जिजाजी, तु इतना मोटा कैसे हो गया है? इस होगे मोटा, आच आच आँ, वह साब लेकिन तुम मुझे क्यों दूमला कर रहता? मुझे आमनी पुरी के शूटिंग में बैन बजानना है, मेरे पैसे देदो मेरे जीजाजी को परशाद देख देख पैसे, पैसे देख शादी हो इनी, पैसे मागता है, बैन बजा स्वाहा, आज से आप दोनों पती-पत्नी हो गए जीजाजी दोका, बीदी दोका, देख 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 यह मैं हूँ अरे, क्या कर रहे हूँ मेरी बीबी मुझे माव कर दे, मुझे माव किया अजीज तुनिये तो तो बहुत ताकत है तुम्हारी बाज़ों में अबे, आइभे मोटगे, क्या करो, क्या करो, मोटगे यह, क्या करो, मोटगे कर दो कर दो कर लोग कर लोग कर लोग कर दो लड़ क्यों नहीं किता लड़ा नारा नहीं है कच्छा लिशे किर रहे है कच्छा मैं पगड़ किया तू लड़ पुतार मेरी जिटी आगे मारना एक छड़ नहीं मोटे नूँ और पगड़ कर लोग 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 कर दीटी झाल हर रिवा झाल झाल भी उिल पताश चाता पिली जिल झाल झाल कि अ उताख झाल उाल झाल झाल अबी कच्छा तो नीचे नहीं आएगा अच्छा नीचे नहीं आएगा लेकिन उपर तो जाएगा दिद्धी कच्छा तो लेता है जाएगा है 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 थे तर फिर के मारूंगा है आई है इसेटर को माइद में अच्छा अच्छा पर अब लड़ने का बिल्कूल मूड नहीं था भाणजा बलकुल ठीक कहा रहा, जीजाजी लडने का मूड तो मेरा भी नहीं था वो तो जेल जा रहा है, मेरे पैसे कोन देगा, मेरे पैसे दीजे, मुझे अमनिश्पुरी के शूटिंग में बैंड बजाना है दो मिनट और रुग है ना, तो तुमारी बैंड हम मज़ा देंगे, चलो भागो ऐसे, और सुनो, तुम तो चौकी तर थे ना बंगले पे, साब वो मेरा जुडवाब आई है, तो फिर एक मिनद भी मत रुखना, चलो भागो ऐसे, चलो बाग, दीदी चुप कर खोतिया अब छुपने से क्या फाइदा? चलो, मेरे साथ चलो तक क्यूं आती है? चला चला दीदी देखा है पहली बार साजन की आखों में प्यार देखा है पहली बात साजन की आखों में प्यार अब जाके आया मेरे देचेने दिल को खरा ओजी आप बुरा ना मनों तो एक बात कहूं कहिए ना पहली बार मेरे को ऐसा लग रहा है कि आपको देखके मुझे कुछ कुछ हो रहा है पेरा नाम शादीलाल है लेकिन शादी अभी तक नहीं हुई है लगता है इस सेहरे पे है ना आप ही का नाम लिखा हुआ है आप बुरा ना माने तो मैं भी एक बात कहूं बोलो जी मैं भी बरसों से कुआ रहे हूं और मुझे लगता है एक मिनिट किस मंगल सुत्र पे भी आप ही का नाम लिखा है ओ जी मैं आपके दिल में रहना चाहता हूं मैं आपके घर में रहना चाहती हूं बिटे मुझे माफ कर दे मैं आगे मत मुली टाइम नहीं है मेरे पास आप जो बड़े बुजर्गों का काम है न वहीं करिये आप बस अरे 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 चलो वीड़े घर चलते हैं करोडों की दौलत है तुम्हारे सिवाए उससे समाले का को ना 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 मैं नहीं होने का बहुत बड़ा हराम खोरता मैं बहुत बड़ा हराम खोरता बड़ी मुश्किल से सुधरा हूँ मापुजी मेरे बिल्कुल ठीक कहते थे कि अपने दो हाथों की कमाईवी रोटी होती है न वो खाने का मज़ा ही कुछ और है वो दूसरों के करोड़ों में नहीं है नहीं है ओ मामे ओ किदर रह गया तू माणजे डिस्टब मत कर मेरी कहणी का दी एंड बहुत अछा हो रहा है तू अपना काम कर मैं अपना काम करूंगा ओ मामा राजाजी मेरा नाम एश करना एश करना एश करना मेरा काम जहां जिधन से जाता हूँ मैं सब करते हैं सलाम राजाजी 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 राजाजी